कभी कभी मैं सोचती हूँ कि हमारी जनरेशन के लोग कितने मासूम थे। जो चीज़ें आजकल छोटे छोटे बच्चों को पता होती हैं वो हमें ट्वेल्थ क्लास में जाके रियलाइज़ हुई। इवन हम लोगों को तो ये भी नहीं पता था कि बैड टच क्या होता है। ये चीज़ें हमारे पेरेंट्स हमें बताने में शर्माते थे और वो चीज़ें हमें पता चली हमारे स्कूल के टीचर्स से, और तब जाके हमें रियलाइज़ हुआ कि यार ये चीज़ें तो हमारे साथ ऑलरेडी हो चुकी हैं, एक बार नहीं बल्कि कई बार हो चुकी हैं। और ऐसा भी नहीं है कि कोई बाहर वाला किया हो, हम तो घर के अंदर ही सेफ नहीं थे। हम लोग देखते हैं कि इंडिया में चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ का इतना डेटा है कि इस साल इतने चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ हुए हैं, बट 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 जो डेटा घर की चार दीवारों से बाहर ही नहीं निकल पाता है उसका क्या? क्यों नहीं निकल पाता है? क्योंकि घर वाले ही उस चीज़ को कंडोन कर दे रहे हैं, क्योंकि वो खुद अवेयर नहीं है, अपने बच्चों को क्या अवेयर करेंगे। और रिसेंटली का आपने न्यूज़ तो सुना ही होगा, सत्रह साल की लड़की के साथ सेक्सुअल असॉल्ट करने का मामला दर्ज हुआ है POCSO Act के तहत कर्नाटका के फॉर्मर सीएम बी एस येदियुरप्पा के अगेंस्ट। तो आज इस वीडियो में हम जो एक्ट डिस्कस करने वाले हैं, the protection of children from sexual offences act 2012, जिसको शॉर्ट में कहते हैं POCSO. ये एक्ट सिर्फ और सिर्फ आपके जुडिशरी के एग्जाम एंड एलएलबी के एग्जाम्स के लिए ही इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि ये जो सोसाइटी में एग्जाम्स चलते हैं उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। सोसाइटी में जो गंद फैली हुई है उसको ताकि आप रोक सको, ताकि आप अवेयर हो सको उसके अगेंस्ट, और अगर इस तरह की चीज़ें कहीं पर होती हैं तो उसके अगेंस्ट आप आवाज़ उठा सको। इसलिए ये एक्ट इंपॉर्टेंट है। और ऐसा नहीं है कि चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ को रोकने के लिए जो हमारा आईपीसी जनरल पीनल कोड है वहाँ पर कुछ प्रोविज़न नहीं थे, वहाँ पर भी छुटकर फुटकर प्रोविज़न थे, बट वो स्पेसिफिकली चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ की जो वेरियस फॉर्म होती हैं उनसे डील नहीं करते थे। तो चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ की वेरियस फॉर्म से डील करने के लिए और उनको तरीके से पनिश करने के लिए हमें एक बढ़िया सा लॉ चाहिए था। और हम लोगों ने ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे में एक कन्वेंशन भी साइन किया था जो कि था United Convention on Rights of the Child. और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 15 क्लोज 3 स्टेट को पावर भी देता है कि स्टेट चिल्ड्रन के लिए स्पेशल प्रोविजन बना सकता है। तो ये सब चीज़ें आधार बनी और काम शुरू हुआ POCSO Act बनाने का, जिसका एक ड्राफ्ट बिल 2005 में भी लाया गया था। देन सब्सिक्वेंटली 2010 में Ministry of Women and Child Development POCSO bill 2010 का ड्राफ्ट प्रिपेयर करती है, जिसमें काफ़ी सारे रिविजन्स होते हैं एंड फाइनली ये POCSO Act के रूप में इनैक्ट होता है चिल्ड्रंस डे पे, यानी कि 14 नवंबर 2012 को। और 14 नवंबर 2012 ही इस एक्ट की कमेंसमेंट डेट है, जो कि आपने प्रीलिम्स के लिए ध्यान रखनी है। देन 2019 में इस एक्ट में पनिशमेंट को और ज़्यादा सिवियर किया जाता है, इवन डेथ पेनल्टी तक का पनिशमेंट इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है। एडिशनली इंडियन गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस करती है POCSO रूल्स 2020 में। और 2023 में लॉ कमीशन की रिपोर्ट नंबर 283 आती है, जिसके तहत एज कंसेंट के रिगार्डिंग और सेक्शन 4 एंड सेक्शन 8 में पनिशमेंट के रिगार्डिंग POCSO में कुछ अमेंडमेंट करने का सजेशन दिया जाता है। तो ये कुछ छोटी मोटी बातें हैं जो आपने ध्यान रखनी है। बाकी अगर हम बात करें POCSO Act के फीचर्स की, तो सबसे खास फीचर इस एक्ट का है कि ये जेंडर न्यूट्रल है। 18 साल से कम उम्र के गर्ल चाइल्ड को भी ये कवर करता है और बॉय चाइल्ड को भी ये कवर करता है। और उनके अगेंस्ट जो ऑफेंसेस बता रखे हैं इस एक्ट में, उनके बारे में जिसको भी इंफॉर्मेशन होती है उसके ऊपर ये चीज़ इस एक्ट में मैंडेटरी की गई है कि वो उसकी रिपोर्टिंग करना ही चाहिए। यानी कि यहाँ पर मैंडेटरी रिपोर्टिंग का प्रोविजन भी आपको देखने को मिलेगा। और रिपोर्टिंग करने का कोई डेडलाइन यहाँ पर नहीं बताया गया है कि कितने टाइम के अंदर करनी है, तो कोई टाइम लिमिट भी नहीं है रिपोर्टिंग करने की। और जो चाइल्ड विक्टिम होता है उसकी प्राइवेसी का भी ध्यान रखा गया है। और जो ऑफेंसेस इस एक्ट में बताए गए हैं उनकी अवेयरनेस के रिगार्डिंग भी प्रोविजन इस एक्ट में आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जो एक्ट है इसमें टोटल 9 चैप्टर्स हैं एंड 46 सेक्शंस हैं। चैप्टर नंबर 1 प्रिलिमिनरी है, सेक्शन 1 से section 2, and chapter number 2 में सेक्सुअल ऑफेंसेस जो चिल्ड्रन के अगेंस्ट होते हैं उनकी वेरियस फॉर्म बता रखी हैं और उनका पनिशमेंट दे रखा है सेक्शन 3 से 12 तक। देन पोर्नोग्राफिक पर्पस से चाइल्ड को यूज करने वाले जो ऑफेंसेस हैं और उनका पनिशमेंट है वो दे रखा है चैप्टर नंबर 3 में सेक्शन 13 से 15 तक। और जो ऑफेंसेस POCSO Act में बता रखे हैं उनके अबेटमेंट और उनके अटेम्प्ट को पनिश करने के लिए चैप्टर नंबर 4 में सेक्शन 16 से 18 तक दे रखे हैं। POCSO Act के ऑफेंसेस की रिपोर्टिंग के रिगार्डिंग प्रोसीजर दे रखा है चैप्टर नंबर 5 में सेक्शन 19 से 23 तक। देन चैप्टर नंबर 6 में बता रखा है प्रोसीजर कि जो चाइल्ड है उसके स्टेटमेंट कैसे रिकॉर्ड किए जाएंगे, क्या प्रिकॉशंस लिए जाएंगे उसके स्टेटमेंट को रिकॉर्ड करने में, जिसके रिगार्डिंग सेक्शन 24 से 27 तक दे रखे हैं। इस एक्ट के तहत ऑफेंसेस का ट्रायल जो करेगी उस स्पेशल कोर्ट के स्टैब्लिशमेंट के रिगार्डिंग प्रोविजन दे रखे हैं चैप्टर नंबर 7 में सेक्शन 28 से 32 तक। और क्या प्रोसीजर वो अपनाएगी ट्रायल में, क्या पावर होंगी उस स्पेशल कोर्ट को, कैसे वो रिकॉर्ड करेगी एविडेंस ऐसे मामलों में, इसके रिगार्डिंग चैप्टर नंबर 8 में सेक्शन 33 से 38 तक दे रखे हैं। Then lastly chapter number 9 जो कि मिसलिनियस प्रोविजन देता है सेक्शन 39 से सेक्शन 46 तक। अब हम एक एक करके POCSO Act के सारे सेक्शन निपटाएंगे और जैसे ही ये वीडियो कंप्लीट हो जाएगा भाग के जाना मेरे telegram channel study go with ZEENAT में, वहां पर आपको POCSO Act के Mcqs मिलेंगे और लगे हाथ उन Mcqs को भी सॉल्व कर लेना। जिस pdf note से मैं आपको POCSO Act पढ़ा रही हूँ वो pdf note और उसके अलावा काफी सारे सब्जेक्ट हैं जिनकी ना लिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, उन सब्जेक्ट्स के pdf note अवेलेबल हैं। तो अगर आपको वो परचेज करने हैं या उनके बारे में डिटेल लेनी है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं या तो मेरी telegram आईडी पर जो यहाँ पर मैंने मेंशन कर दी है और डिस्क्रिप्शन में भी डाल दी है, या फिर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे ईमेल एड्रेस पर जो कि आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा। तो सबसे पहले अगर हम देखें चैप्टर नंबर वन, इसमें ना सिर्फ दो ही सेक्शन दे रखे हैं। सेक्शन नंबर वन देखो ये कह रहा है कि इस एक्ट का शॉर्ट टाइटल, मतलब नाम क्या होगा, इस एक्ट का नाम होगा the protection of children from sexual offences act 2012। Extend कहाँ पे होगा ये? तो ये पूरे इंडिया में एक्सटेंड होगा, पूरे इंडिया में अप्लाई होगा। कौन सी तारीख से लागू हुआ ये? ये लागू हुआ चौदह नवंबर दो हज़ार बारह से। सेक्शन टू इस एक्ट का डेफिनेशन क्लोज है, जिसके सबसेक्शन वन में अल्फाबेटिकली काफी सारे टर्म्स को डिफाइन किया गया। तो सबसे पहले क्लोज ए में एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट का मतलब बताया है कि इसका मतलब है वही जो मतलब बता रखा है सेक्शन फाइव में। तो यहाँ पर क्यों फिर से बता दिया, हम वहीं से समझ जाते। काम चलाओ सा काम कर रखा है यहाँ पे डेफिनेशंस में कुछ टर्म्स की, जैसे कि अगली डेफिनेशन क्लोज बी में जो दे रखी है, एग्रावेटेड सेक्सुअल असॉल्ट का मतलब होगा वही जो मतलब बता रखा है सेक्शन नाइन में। तो जब हम वो सेक्शंस पढ़ेंगे तभी आपको इन टर्म्स का ना सही मतलब समझ में आएगा। तो यहाँ पर इन टर्म्स को डिफाइन करने का क्या ही मतलब रह गया था, अब क्या ही कर सकते हैं यार, <laughs> कोई बात नहीं। अब आ जाओ क्लोज सी में। क्लोज सी आर्म फोर्सेस और सिक्योरिटी फोर्सेस का मतलब बता रहा है। ये कह रहा है कि arm forces of union, security forces, police forces, ये जो स्पेसिफाई कर रखी है ना इस एक्ट में लगे हुए शेड्यूल में, वही है क्या आर्म फोर्सेस और सिक्योरिटी फोर्सेस। तो आप ना सेक्शन 46 जो इस एक्ट में आखिरी सेक्शन दे रखा है उसके बाद देखो एक शेड्यूल चिपका रखा होगा, उसमें लिस्ट दे रखी है लंबी सी, तो जो जो फोर्सेस वहां पर मेंशन है वही यहाँ पर आर्म फोर्सेस और सिक्योरिटी फोर्सेस में इंक्लूड है। क्लोज डी बता रहा है कि चाइल्ड का मतलब है उस पर्सन से जिसकी एज है अट्ठारह साल से कम, फर्क नहीं पड़ता वो फीमेल है मेल है, उसको मानेंगे हम चाइल्ड। क्लोज डी ए यहाँ पर 2019 में इंसर्ट किया गया था। ये बताता है कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी का मतलब क्या होता है। ये कहता है कि सेक्सुअली एक्सप्लिसिट कंडक्ट का ऐसा विजुअल डिपिक्शन जिसमें इन्वॉल्व हो चाइल्ड, मतलब सेक्सुअल एक्टिविटीज ऐसी विजुअली डिपिक्ट की जा रही हैं जिनमें चाइल्ड इन्वॉल्व है, तो वो चाइल्ड पोर्नोग्राफी हो गई। लाइक फोटोग्राफ में दिखाया जा रहा है ऐसी सेक्सुअल एक्टिविटीज जिसमें चाइल्ड है, या वीडियोस में दिखाया जा रहा है, या फिर किसी ऐसे डिजिटल या कंप्यूटर जनरेटेड इमेज में दिखाया जा रहा है जिसमें ना हम डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर सकते हैं उसको एक्चुअल चाइल्ड से। साफ साफ लग रहा है कि ये एक्चुअल चाइल्ड की तरह ही दिख रहा है। कोई इमेज क्रिएट किया गया है, एडप्ट किया गया है, मॉडिफाई किया गया है, बट अल्टीमेटली अपीयर तो उसमें यही हो रहा है कि ये डिपिक्ट कर रहा है चाइल्ड को, और इसमें आप दिखा रहे हो सेक्सुअल एक्टिविटीज जिनमें चाइल्ड इन्वॉल्व है। तो ये क्या है? ये है चाइल्ड पोर्नोग्राफी। ऑलराइट, अब क्लोज ही कह रहा है कि डोमेस्टिक रिलेशनशिप का मतलब क्या है, तो इसके लिए डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट में जाओ, सेक्शन टू एफ देखो, वही मतलब है यहाँ पर डोमेस्टिक रिलेशनशिप का।
क्लोज एफ कह रहा है कि पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट का मतलब है वही जो कि सेक्शन थ्री में बता रखा है, तो जब सेक्शन थ्री पढ़ेंगे तभी इसका मतलब समझ में आएगा। क्लोज ये कह रहा है कि प्रिस्क्राइब का मतलब है इस एक्ट के तहत रूल्स के द्वारा जो भी प्रिस्क्राइब किया जाता है वही है प्रिस्क्राइब का मतलब। क्लोज एच कह रहा है कि रिलीजियस इंस्टीट्यूशन का मतलब वही है जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन का मतलब बता रखा है religious institution prevention of misuse act 1988 में, तो वहां पे जाके देखना पड़ेगा। क्लोज आई सेक्सुअल असॉल्ट का मतलब बता रहा है कि वही है जो इस एक्ट में सेक्शन सेवन में देखने को मिलता है, तो सेक्शन सेवन जब पढ़ेंगे तब आ जाएगा समझ में। क्लोज जे बता रहा है सेक्सुअल हरासमेंट का मतलब वही है जो सेक्शन इलेवन में दे रखा है, तो ये सारी काम चलाऊ सी डेफिनेशन है। क्लोज के बता रहा है कि शेयर हाउस होल्ड का मतलब क्या है। शेयर हाउस होल्ड का मतलब है कि जहां पर जिस हाउस होल्ड में जिस पर्सन के ऊपर ऑफेंस का चार्ज लगा है वो पर्सन डोमेस्टिक रिलेशनशिप में किसी भी टाइम चाइल्ड के साथ रहता है या फिर रहा है। ऑलराइट, एल बता रहा है कि स्पेशल कोर्ट का मतलब है उस कोर्ट से जिसको डेजिग्नेट किया गया है स्पेशल कोर्ट के रूप में सेक्शन 28 में, तो सेक्शन 28 जब पढ़ेंगे आ जाएगा समझ में। क्लोज एम बता रहा है कि स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर वही है जो अपॉइंट हो रहा है पब्लिक प्रोसिक्यूटर सेक्शन 32 में। तो ये काम चलाऊ सी डेफिनेशन देने के बाद सेक्शन टू का सबसेक्शन टू ये कहता है कि जो टर्म्स यहाँ पे डिफाइन नहीं की गई हैं, अगर वो डिफाइन है आईपीसी में, सीआरपीसी में, जेजे एक्ट में, IT act में, तो उनका मतलब जो वहां पर बता रखा है वही मतलब यहाँ पर POCSO Act में निकाला जाएगा। अब यहाँ पर चैप्टर नंबर सेकंड में कुछ सेक्सुअल ऑफेंसेस बता रखे हैं चाइल्ड के अगेंस्ट जो होता है और उनकी पनिशमेंट्स बता रखी हैं सेक्शन थ्री से लेकर ट्वेल्व तक। तो यहाँ पर ना आपने सेक्शन थ्री के आगे के जो सेक्शंस हैं सेक्शन फोर्टीन तक, उनके बारे में ये चीज़ ध्यान रखनी है कि सेक्शन थ्री से सेक्शन फोर्टीन तक जितने भी ऑड नंबर वाले सेक्शंस हैं उनमें ऑफेंसेस की डेफिनेशन देखने को मिलेगी आपको, और जितने भी इवन नंबर वाले सेक्शंस हैं उनमें आपको उन ऑफेंसेस की पनिशमेंट देखने को मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल सेक्शन थ्री डिफाइन कर रहा है पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट को और इसकी पनिशमेंट दे रखी है सेक्शन फोर में। तो पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट कोई पर्सन किसी चाइल्ड के साथ किया है ऐसा तब कहा जाएगा जब वो पेनिट्रेट करता है अपना पेनिस किसी एक्सटेंट तक चाइल्ड के वेजाइना में, माउथ में, यूरेथ्रा में, अनस में, या फिर वो ऐसा चाइल्ड से कराता है अपने साथ या किसी अदर पर्सन के साथ, या फिर वो इंसर्ट करता है किसी एक्सटेंट तक कोई ऑब्जेक्ट या कोई बॉडी पार्ट जो कि उसका पेनिस नहीं है चाइल्ड के वेजाइना में, यूरेथ्रा में, अनस में, या फिर वो ये चीज चाइल्ड से अपने साथ कराता है या किसी अदर पर्सन के साथ कराता है, या फिर वो मैनिपुलेट करता है चाइल्ड का कोई बॉडी पार्ट इस तरीके से ताकि पेनिट्रेशन हो चाइल्ड के वेजाइना में, यूरेथ्रा में, अनस में या चाइल्ड के किसी बॉडी पार्ट में, या फिर वो चाइल्ड से ऐसा अपने साथ कराता है या किसी अदर पर्सन के साथ कराता है, या फिर वो अप्लाई करता है चाइल्ड के पेनिस, वेजाइना, अनस या यूरेथ्रा में माउथ।
और या फिर वो ऐसा चाइल्ड से अपने साथ कराता है या किसी अदर पर्सन के साथ कराता है, तो ऐसा कहा जाएगा कि वो पर्सन किया है पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, जिसका पनिशमेंट दे रखा है सेक्शन 4 में मिनिमम 10 इयर्स और maximum imprisonment for life plus fine. और जिस चाइल्ड के साथ किया गया है पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, अगर उसकी एज है 16 साल से कम, तो तब मिनिमम 20 इयर्स का पनिशमेंट दिया जाएगा और मैक्सिमम उतना इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ वाला पनिशमेंट हो सकता है जो कन्विक्ट के नेचुरल लाइफ तक, जब तक वो जिंदा है तब तक एक्सटेंड करेगी, प्लस फाइन भी देना पड़ेगा। और यहाँ पर जो फाइन कन्विक्ट से लिया जा रहा है वो होना चाहिए जस्ट एंड रीजनेबल और वो यूज किया जाना चाहिए विक्टिम के मेडिकल एक्सपेंस एंड रिहेबिलिटेशन में। और जैसा कि यहाँ पर सेक्शन 3 में कहा गया है कि पेनिट्रेशन टू एनी एक्सटेंट, इसका मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल गहराई तक पेनिट्रेशन हुआ हो, क्योंकि डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन यहाँ पर इररिलेवेंट है। ये कहा गया था Chandra Prakash Sharma versus state of UP के केस में। And subsequently Azad Ali Saha versus state of West Bengal 2022 के केस में कहा गया कि जो एक्यूज है वो ये डिफेंस नहीं ले सकता है कि चाइल्ड का जो हाइमन है वो तो रप्चर ही नहीं हुआ, वो तो इंटैक्ट है, तो ये वाला जो डिफेंस है एक्यूज का ये भी इररिलेवेंट होगा। And Deepak Singh versus state of West Bengal 2022 के केस में कहा गया कि बट जरूरी है स्लाइटेस्ट डिग्री ऑफ पेनिट्रेशन, क्योंकि यहाँ पर पेनिट्रेशन के लिए बोल रहे हैं ना, तो स्लाइटेस्ट डिग्री ऑफ पेनिट्रेशन अगर हुआ है तो वो भी इनफ है to make out the case under section 3 of POCSO Act. तो सेक्शन 3 से हमें ये चीज क्लियर हो गई कि पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट क्या होता है। वहीं अगर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट उन लोगों के द्वारा किया जाता है जिनकी बात की गई है सेक्शन 5 में, या फिर जो सिचुएशन सेक्शन 5 में बताई गई हैं उन सिचुएशंस में होता है, तो तब ये माना जाता है कि वो है एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट और उसकी पनिशमेंट बता रखी है सेक्शन 6 में। तो कह रहे हैं कि अगर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट चाइल्ड के साथ किसी ऐसे पर्सन के द्वारा किया जाता है जो कि ये चीज़ किया है पुलिस ऑफिसर होते हुए अपने पुलिस स्टेशन के लिमिट्स में या फिर उस प्रीमाइस की लिमिट में जहां पर वो अपॉइंटेड है, या फिर किसी स्टेशन हाउस की प्रीमाइस में, फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो उस पुलिस स्टेशन में सिचुएट करती है या नहीं जहां पर वो अपॉइंटेड है, या फिर वो ये चीज़ किया है अपनी ड्यूटी के दौरान या फिर अदरवाइज वो ये चीज़ किया है, या फिर वो ये चीज़ किया है वहाँ पर जहाँ पर इसको जाना जाता है या आइडेंटिफाई किया जाता है कि भाई ये तो पुलिस ऑफिसर है, या फिर अगर ये चीज़ किया है कोई पर्सन आर्म फोर्सेस या सिक्योरिटी फोर्सेस का मेंबर होते हुए, कहाँ पे, किसी ऐसे एरिया में जहाँ पर वो डिप्लॉयड है, या फिर किसी ऐसे एरिया में जो कि under the command of forces और आर्म फोर्सेस है, या फिर वो ये चीज़ किया है in the course of his duties या फिर अदरवाइज, या फिर वो ये चीज़ किया है ऐसी जगह पे जहाँ पर भाई उसको जाना जाता है या पहचाना जाता है कि भाई ये तो सिक्योरिटी फोर्स या आर्म फोर्स का मेंबर है, ऐसे उसकी पहचान बनी हुई वहाँ पे, वहाँ पे वो चीज़ किया है।
या फिर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया है कोई पर्सन पब्लिक सर्वेंट होते हुए, या फिर jail, remand home, protection home, observation home, या फिर जिस भी प्लेस में चाइल्ड की कस्टडी बाय द लॉ दी जाती है, वहाँ पर, वहाँ के मैनेजमेंट में होते हुए या वहाँ का स्टाफ होते हुए कोई पर्सन ये चीज़ किया है, या फिर किसी हॉस्पिटल में चाइल्ड के साथ उस हॉस्पिटल के मैनेजमेंट में होते हुए या उस हॉस्पिटल का स्टाफ होते हुए कोई पर्सन ये चीज़ किया है, फ़र्क नहीं पड़ता कि वो हॉस्पिटल गवर्नमेंट हॉस्पिटल है या प्राइवेट हॉस्पिटल है, या फिर कोई पर्सन ये चीज़ किया है किसी रिलीजियस या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में चाइल्ड के साथ, उस एजुकेशनल या रिलीजियस इंस्टीट्यूशन के मैनेजमेंट में होते हुए या उसका स्टाफ होते हुए, तो तब ये माना जाएगा कि वो पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट क्या है, एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, या फिर किया गया है gang penetrative sexual assault child के साथ। तो जो भी मतलब गैंग में थे, होना चाहिए क्या कि उस ग्रुप में से एक या एक से ज़्यादा लोग उस बच्चे के साथ सेक्सुअल असॉल्ट करने चाहिए in furtherance of their common intention. तो तब सभी को ऐसे लपेटा जाएगा जैसे कि वो तब लपेटे जाते जब वो अकेले वो ये चीज़ करते। या फिर कोई पर्सन पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया है डेडली वेपन्स यूज करके, फायर, हीटेड सब्सटेंस यूज करके, कोरोसिव सब्सटेंस यूज करके, तो तब वो माना जाएगा कि वो है एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। या फिर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया गया है बच्चे को ग्रीवस हर्ट कॉज करके या बॉडीली हार्म या इंजरी वगैरह कॉज करके, या फिर ऐसी इंजरी कॉज करके जो कि बच्चे के सेक्सुअल ऑर्गन्स पर हुई है, या फिर जो पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया गया है उसका कंसिक्वेंस हुआ है क्या कि बच्चे को ऐसी फिजिकल इनकैपेसिटी या मेंटल इलनेस हो गई है जिसकी वजह से ना वो अपने रेगुलर टास्क परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो ये चीज़ टेम्परली नहीं कर पा रहा है या फिर परमानेंटली नहीं कर पा रहा है। या फिर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया गया था फीमेल चाइल्ड के साथ और उसका कंसिक्वेंस ये हुआ कि फीमेल चाइल्ड हो चुकी है प्रेग्नेंट। या फिर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट का कंसिक्वेंस निकला कुछ बीमारी जैसे कि एचआईवी या कोई अदर लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज जो कॉज कर सकती है फिजिकल या मेंटल इम्पेयरमेंट, फ़र्क नहीं पड़ता कि वो टेम्प्ररी है या परमानेंट है। या फिर जिसका कंसिक्वेंस निकला है क्या कि बच्चे की हो गई है डेथ, तो तब वो पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट हो जाएगा एग्रावेटेड। या फिर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया गया है चाइल्ड की मेंटल या फिजिकल डिसेबिलिटी का फ़ायदा उठाते हुए, या फिर एक ही चाइल्ड के साथ एक से ज़्यादा बार या फिर रिपीटेडली पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया गया है, या फिर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया गया है 12 साल से कम उम्र के बच्चे के साथ, तो तब वो हो जाएगा एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। या फिर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया गया है बच्चे का रिलेटिव होते हुए, थ्रू ब्लड, एडॉप्शन, मैरिज या गार्डियनशिप, या फिर इन फॉस्टर केयर, या फिर उसके पेरेंट के साथ डोमेस्टिक रिलेशनशिप में होते हुए या फिर सेम या शेयर्ड हाउस होल्ड में बच्चे के साथ रहते हुए, तो तब पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट हो जाएगा एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। या फिर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया गया है ऐसे इंस्टीट्यूशन का ऑनर होते हुए या ऐसे इंस्टीट्यूशन के मैनेजमेंट में होते हुए या ऐसे इंस्टीट्यूशन का स्टाफ होते हुए जो कि प्रोवाइड करता है सर्विसेज टू द चाइल्ड, तो अगर वहाँ ये चीज़ की गई है ऐसी पोजीशन में होते हुए किसी पर्सन के द्वारा चाइल्ड के साथ, तो तब वो हो जाएगा एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। या फिर being in the position of trust child के साथ किया जाता है पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, या फिर ये जानते हुए कि चाइल्ड प्रेग्नेंट है किया जाता है उसके साथ पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट, या फिर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट चाइल्ड के साथ किया जाता है साथ ही उसको जान से मारने का, मतलब उसका मर्डर करने का अटेम्प्ट किया जाता है, तो तब ये हो जाएगा क्या, एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। या फिर पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया जाता है चाइल्ड के साथ ड्यूरिंग दी कम्युनल और सेक्टेरियन वायलेंस या during any kind of natural calamity, कोई नेचुरल आपदा आई हुई है उस दौरान किया जा रहा है या सिमिलर टाइप ऑफ सिचुएशन हो रखी है और तब किया जा रहा है पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट चाइल्ड के साथ, तो तब वो हो जाएगा एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। या फिर जो पर्सन चाइल्ड के साथ पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया है वो ऑलरेडी प्रीवियसली कन्विक्ट हो चुका है POCSO Act के तहत ही किसी ऑफेंस के लिए या फिर किसी अदर लॉ के तहत किसी सेक्सुअल ऑफेंस के लिए, या फिर जो पर्सन पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट किया है चाइल्ड के साथ वो इसके साथ साथ ही चाइल्ड को in the state of nudity publicly parade वगैरह कराया है, तो तब ये माना जाएगा कि वो किया गया है क्या, एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। और जो कोई भी एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट करता है वो लायबल होता है मिनिमम 20 साल के रिगरस इंप्रिजनमेंट के लिए और मैक्सिमम उतने इंप्रिजनमेंट फॉर लाइफ के लिए जो एक्सटेंड कर सकता है कन्विक्ट के बचे हुए शेष जीवन काल तक के लिए, प्लस फाइन के लिए भी लायबल होगा। और इवन ऐसे मामले में डेथ सेंटेंस भी दी जा सकती है। और ये डेथ सेंटेंस वाला जो ये पनिशमेंट है ये 2019 में यहाँ पर सब्सटीट्यूट किया गया था। बाकी जो फाइन यहाँ पर दिलवाया जाएगा कन्विक्ट पर्सन से वो होना चाहिए जस्ट एंड रीजनेबल और वो यूज किया जाना चाहिए विक्टिम के मेडिकल एक्सपेंस एंड रिहेबिलिटेशन के लिए। तो सिमिलर बात जो हमने पढ़ी थी सेक्शन 4 में फाइन के रिगार्डिंग वही यहाँ पर कह रखी है। सेक्शन 7 डिफाइन करता है सेक्सुअल असॉल्ट को और इसका पनिशमेंट दे रखा है सेक्शन 8 में। तो जैसा कि हमने पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट डिस्कस किया सेक्शन 3 में, जहां पर पेनिट्रेशन हो रहा था, जहां पर इंसर्शन हो रहा था, तो बेसिकली ये चीजें बाहर निकालनी है। यानी कि अगर चाइल्ड के साथ ऐसा फिजिकल कॉन्टेक्ट हो रहा है जिसमें पेनिट्रेशन इन्वॉल्व नहीं है, जिसमें इंसर्शन इन्वॉल्व नहीं है, और वो फिजिकल कांटेक्ट चाइल्ड के साथ किया जा रहा है सेक्सुअल इंटेंट से, तो ये चीज होती है सेक्सुअल असॉल्ट। या फिर देखो क्या हो रहा है, चाइल्ड के प्राइवेट पार्ट्स टच किए जा रहे हैं, या फिर अपने खुद के या किसी और पर्सन के प्राइवेट पार्ट्स चाइल्ड से टच करवाए जा रहे हैं। Private parts like vagina, penis, anus, breast. तो तब कहा जाएगा कि जो पर्सन ये चीज कर रहा है या चाइल्ड से करवा रहा है अपने साथ या किसी और के साथ, वो पर्सन किया है सेक्सुअल असॉल्ट, अगर वो ये चीज किया है सेक्सुअल इंटेंट के साथ। और फिर वो पर्सन लायबल होगा under section 8 of POCSO Act minimum 3 साल के इम्प्रिजनमेंट के लिए और मैक्सिमम 5 साल तक के इम्प्रिजनमेंट के लिए, प्लस फाइन भी लगाया जाएगा। और यहाँ पर ना इतना इनफ है कि सेक्सुअल इंटेंट के साथ चाइल्ड के प्राइवेट पार्ट्स को टच किया गया। ये जरूरी नहीं है कि उससे हुई इंजरी का मेडिकल सर्टिफिकेट लाकर दिखाया जाए, ये चीज जरूरी नहीं है। और लाइक अगर किसी गर्ल के ब्रेस्ट को टच किया जाता है तो ये डिफेंस नहीं ली जा सकती है कि उसके जो ब्रेस्ट थे वो डेवलप्ड थे या वो डेवलप्ड नहीं थे, ये चीज यहाँ पर इररिलेवेंट है। सेक्सुअल इंटेंट से अगर ब्रेस्ट टच किया है तो सेक्शन 7 इन्वॉक किया जा सकेगा। तो कुल मिलाकर बात यह है कि प्राइवेट पार्ट्स को टच किया जा रहा है चाइल्ड के या अपने खुद के करवाया जा रहा है या किसी और पर्सन के प्राइवेट पार्ट्स को टच करवाया जा रहा है चाइल्ड से विद सेक्सुअल इंटेंट, या फिर विद सेक्सुअल इंटेंट बिना पेनिट्रेशन वाला फिजिकल कॉन्टैक्ट किया जा रहा है चाइल्ड से, तो तब माना जाएगा कि चाइल्ड के साथ किया गया है सेक्सुअल असॉल्ट। और वो सेक्सुअल असॉल्ट कब एग्रावेटेड सेक्सुअल असॉल्ट हो जाएगा ये बता रखा है सेक्शन 9 में। तो सेक्शन 9 में वही एलिमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे जो हमने एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट के केस में डिस्कस किए थे सेक्शन 5 में। बस कुछ अंतर है, जैसे कि एक अंतर आपको ये देखने को मिलेगा कि जो असॉल्ट है वो अगर रिजल्ट होता है इन दो चीजों में तो तब वो एग्रावेटेड सेक्सुअल असॉल्ट हो जाता है। यहाँ पर सिर्फ दो ही चीजें मेंशन है, बट सेक्शन 5 में इन दो चीजों के साथ साथ ये दो और चीजें थी, यानी टोटल 4 चीजें थी। लाइक उस असॉल्ट का कंसिक्वेंस होता है कि फीमेल चाइल्ड प्रेग्नेंट हो जाती है, या फिर ये कंसिक्वेंस होता है कि चाइल्ड की डेथ हो जाती है। तो ये दो पॉइंट वहां पे आपको सेक्शन 9 में देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि जब सेक्सुअल असॉल्ट में पेनिट्रेशन ही नहीं होगा तो फिर प्रेगनेंसी का सवाल कहाँ से आएगा। और सिर्फ फिजिकल कॉन्टैक्ट की वजह से या प्राइवेट पार्ट टच करने की वजह से किसी चाइल्ड की डेथ वगैरह तो नहीं होती है, तो इसलिए ये चीज़ भी कंसिक्वेंस नहीं हो सकती है सेक्सुअल असॉल्ट का, तो इसलिए वहां पर ये दोनों चीजें मेंशन नहीं है। एक और डिफरेंस है, सेक्शन 5 में आपको ये लास्ट में we close देखने को नहीं मिलेगा, जो कि सेक्शन 9 में इंसर्ट किया गया है 2019 में, जो बेसिकली यही कहता है कि अगर सेक्सुअल असॉल्ट कोई पर्सन चाइल्ड के साथ करता है, कैसे उसको परसुएड, इंड्यूस, इंटाइस या कोअर्स करके कि वो कोई ड्रग, कोई हार्मोन या कोई भी केमिकल सब्सटेंस ले, या फिर वो खुद ही ये चीज़ उसको एडमिनिस्टर कर रहा है या किसी और से करवा रहा है या फिर किसी की हेल्प ले रहा है ये चीज़ चाइल्ड को देने के लिए, और वो ये चीज़ें चाइल्ड को कंज्यूम करवा रहा है इस इंटेंशन से ताकि इन चीज़ों को कंज्यूम करने के बाद जो चाइल्ड है उसमें ना जो सेक्सुअल मैच्योरिटी एक पर्टिकुलर एज में आती है नॉर्मली वो पहले ही आ जाए। तो इस तरीके से अगर सेक्सुअल असॉल्ट किया जाता है तो वो होगा फिर एग्रावेटेड सेक्सुअल असॉल्ट। बाकी पूरा section 9 as it is section 5 की तरह ही है, जो डिफरेंस मैंने बताया बस वही डिफरेंस है इन दोनों सेक्शन में। तो यहाँ पे आपका एक तो हमने डिस्कस किया सेक्शन 3 जो बता रहा था पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट क्या होता है, और फिर सेक्शन 4 बता रहा है उसकी पनिशमेंट, सेक्शन 5 बता रहा है एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट क्या होता है और उसकी पनिशमेंट दे रखी है सेक्शन 6 में। सेक्शन 7 बता रहा है कि सेक्सुअल असॉल्ट क्या होता है, उसकी पनिशमेंट दे रखी है सेक्शन 8 में। सेक्शन 9 बता रहा है एग्रावेटेड सेक्सुअल असॉल्ट क्या होता है और उसकी पनिशमेंट दे रखी है सेक्शन 10 में। तो यहाँ पर एक बार सेक्शन 5 पढ़ लिया तो समझ लो सेक्शन 9 भी पढ़ लिया। तो ये तो हो गया एग्रावेटेड सेक्सुअल असॉल्ट सेक्शन 9 में। अब इसका पनिशमेंट भी देख लो जो बता रखा है सेक्शन 10 में कि मिनिमम 5 साल की सजा तो मिलेगी मिलेगी और मैक्सिमम 7 सालों तक वो एक्सटेंड हो सकती है। तो ये यहाँ पर हमने जितने भी सेक्शंस में डिस्कस किया कि मिनिमम इतनी पनिशमेंट है, तो उस मिनिमम से कम पनिशमेंट नहीं दी जा सकती है। ये कहा गया था state of UP versus Sonu Kushwaha 2023 के केस में। तो ये चीज ध्यान रखनी है कि कोर्ट के पास डिस्क्रिशन नहीं है ये चीज करने का कि मिनिमम सेंटेंस से भी कम सेंटेंस पास कर देना ना, ऐसा नहीं कर सकती है कोर्ट। सेक्शन 11 डिफाइन करता है सेक्सुअल हरासमेंट को और इसका पनिशमेंट दे रखा है सेक्शन 12 में, और इसको ना आप लिंक कर सकते हो आईपीसी के सेक्शन 354 ए से, जो कि generally regardless of age women के अगेंस्ट होने वाले सेक्सुअल हरासमेंट को पनिश करता है। वहीं यहाँ पर POCSO Act में जितने भी ऑफेंसेस आपको देखने को मिलेंगे इंक्लूडिंग सेक्सुअल हरासमेंट वाला ऑफेंस, वो है चाइल्ड के अगेंस्ट ऑफेंस जिसकी एज 18 से कम होती है, जो या तो हो सकता है मेल चाइल्ड या फिर हो सकता है फीमेल चाइल्ड। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि एक पर्सन चाइल्ड के साथ किया है सेक्सुअल हरासमेंट, ऐसा तब कहा जाएगा जब वो यहाँ पर जितने भी एक्ट मेंशन है उनमें से कोई भी एक्ट करता है चाइल्ड के साथ सेक्सुअल इंटेंट से। फॉर एग्जाम्पल वो कोई वर्ड बोलता है या कोई साउंड करता है ताकि उसको सुने चाइल्ड। फॉर एग्जाम्पल 13 साल की लड़की को कोई अंकल कमेंट पास करते हैं उसके ब्रेस्ट की तरफ देखते हुए कि जो फल हैं वो भी पके नहीं हैं, तो ये चीज़ सेक्सुअल हरासमेंट होगी। या फिर कोई जेस्चर किए जाते हैं या एग्जिबिट किया जाता है कोई ऑब्जेक्ट या कोई body part, for example middle finger दिखाई जाती है किसी बच्चे को, ताकि वो बच्चा उसको देखे, और इस चीज़ के पीछे होती है सेक्सुअल इंटेंट, तो ये चीज़ मानी जाएगी कि क्या किया गया है, सेक्सुअल हरासमेंट किया गया है। या फिर चाइल्ड से एग्जिबिट करवाया जाता है उसका बॉडी या उसका बॉडी का कोई पार्ट, ताकि जो पर्सन ये चीज़ करा रहा है वो चाइल्ड की जो बॉडी है या उसका जो भी बॉडी पार्ट वो एग्जिबिट करवा रहा है वो वो देखे या फिर कोई अदर पर्सन वो देखे। या फिर शो किया जाता है कोई भी ऑब्जेक्ट चाइल्ड को किसी भी फॉर्म या मीडिया में फॉर पोर्नोग्राफिक पर्पसेस, या फिर रिपीटेडली कॉन्स्टेंटली फॉलो किया जाता है, देखा जाता है, कॉन्टेक्ट किया जाता है चाइल्ड को, या तो डायरेक्टली मतलब ऑफलाइन ये चीज़ कर रहे हैं, या फिर इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से या किसी अदर माध्यम से ये चीज़ कर रहे हैं। कुल मिला के बात यह है कि स्टॉक कर रहे हैं चाइल्ड को और ये चीज़ कर रहे हैं सेक्सुअल इंटेंट से, तो तब ये चीज़ होगी सेक्सुअल हरासमेंट। या फिर धमकी दी जाती है कि चाइल्ड का कोई बॉडी पार्ट या फिर चाइल्ड को किसी सेक्सुअल एक्ट में इन्वॉल्व दिखाया जाएगा आ, किसी फॉर्म ऑफ मीडिया में, जिसमें उसका या तो रियल डिपिक्शन किया जाएगा या फिर फैब्रिकेटेड डिपिक्शन किया जाएगा थ्रू इलेक्ट्रॉनिक मीडियम या फिर फिल्म के ज़रिए या डिजिटल मोड के ज़रिए या किसी भी अदर मोड के ज़रिए। तो इस तरह की धमकी भी यहाँ पर सेक्सुअल हरासमेंट मानी जाएगी। या फिर इंटाइज किया जाता है चाइल्ड को पोर्नोग्राफिक पर्पसेस के लिए या ऐसे एक्ट्स के लिए ग्रेटिफिकेशन दिया जाता है चाइल्ड को, तो ये भी सेक्सुअल हरासमेंट होगा। तो यहाँ पे हमने जैसे कि सेक्सुअल इंटेंट के बारे में बात की कि इनमें से कोई भी एक्ट चाइल्ड के साथ किया जाना चाहिए उस पर्सन के द्वारा सेक्सुअल इंटेंट से, तभी मानेंगे कि वो किया है चाइल्ड का सेक्सुअल हरासमेंट। तो वो जो सेक्सुअल इंटेंट है उसके बारे में अगर सवाल आए कि सेक्सुअल इंटेंट थी या नहीं थी, तो ये होगा क्वेश्चन ऑफ फैक्ट, जो केस के सर्कमस्टांसेस वगैरह जो हैं इन सब चीज़ों को कंसिडर करते हुए ही डिटरमिन किया जाएगा। तो सेक्शन 11 से ये तो क्लियर हो गया होगा कि सेक्सुअल हरासमेंट क्या होता है। अब इसकी पनिशमेंट भी सुन लो। तो जो कोई भी करेगा सेक्सुअल हरासमेंट चाइल्ड के साथ वो लायबल होगा उतने इम्प्रिजनमेंट के लिए जो एक्सटेंड हो सकती है तीन साल तक, प्लस फाइन के लिए भी लायबल होगा। चैप्टर थर्ड में सेक्शन थर्टीन से फिफ्टीन तक बता रहे हैं पोर्नोग्राफिक पर्पसेस के लिए चाइल्ड को यूज करने वाले ऑफेंस और इस तरह के मटेरियल को स्टोर करने वाले ऑफेंस और उनके लिए पनिशमेंट। सेक्शन टू ए में हमने डिस्कस कर ही लिया था कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी क्या होती है, तो ये चीज़ आपने चैप्टर नंबर थर्ड को पढ़ते टाइम ध्यान रखनी है। तो अब यहाँ पर सेक्शन थर्टीन क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि कब कहा जाएगा कोई पर्सन पोर्नोग्राफिक पर्पसेस के लिए चाइल्ड को यूज करने वाला ऑफेंस किया है, और अगर ये चीज़ कोई पर्सन करेगा तो उसके लिए पनिशमेंट बता रखी है सेक्शन फोर्टीन में। तो देखो ऐसा तब कहा जाएगा जब कोई पर्सन सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन के लिए किसी भी फॉर्म ऑफ मीडिया पर, किसी भी फॉर्म ऑफ मीडिया पर लाइक टीवी पर, इंटरनेट पे या किसी अदर इलेक्ट्रॉनिक मीन्स के ज़रिए या प्रिंटिंग के ज़रिए चाइल्ड को यूज़ करता है किसी प्रोग्राम में, एडवर्टीजमेंट में, ब्रॉडकास्ट में, फर्क नहीं पड़ता है कि वो ये चीज़ किया है अपने खुद के पर्सनल यूज़ के लिए या फिर इस चीज़ को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, बट अगर इस तरीके से चाइल्ड को वो यूज़ करता है तो ये माना जाएगा कि वो पोर्नोग्राफिक पर्पसेस के लिए चाइल्ड को यूज़ करने वाला ऑफेंस किया है। लाइक like, वो इस तरह की चीज़ें करता है जिसके तहत वो चाइल्ड के सेक्सुअल ऑर्गन्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये चीज़ भी मानी जाएगी कि चाइल्ड को पोर्नोग्राफिक पर्पसेस के लिए यूज़ करने वाला ऑफेंस किया गया है। या फिर चाइल्ड जो इंगेज्ड है रियल या स्टिमुलेटेड सेक्सुअल एक्ट्स में, फर्क नहीं पड़ रहा है कि उसमें पेनिट्रेशन वाली एक्टिविटी दिखाई जा रही है या नहीं, तो इस तरह से चाइल्ड का अगर यूसेज किया जा रहा है या फिर चाइल्ड को इंडिसेंटली या ऑब्सीनली रिप्रेजेंट किया जा रहा है, तो तब ये सब चीज़ें मानी जाएंगी कि चाइल्ड को पोर्नोग्राफिक पर्पस के लिए यूज़ करने वाला ऑफेंस किया गया है, जो कि सेक्शन 13 में डिफाइन है। और फिर इसके लिए फर्स्ट बार अगर कोई पर्सन कन्विक्ट होगा तो वो लायबल होगा उतने इम्प्रिजनमेंट के लिए जो 5 साल से कम का नहीं होगा, प्लस फाइन के लिए भी वो लायबल होगा। अगर सब्सिक्वेंटली सेकेंड टाइम वो कन्विक्ट होता है इसी ऑफेंस के लिए, तो सेकेंड टाइम उसको मिनिमम 7 साल की पनिशमेंट तो दी ही जाएगी, प्लस फाइन के लिए भी वो लायबल होगा। वहीं अगर ये हो जाए कि जो पर्सन ये ऑफेंस किया है वही पर्सन चाइल्ड के साथ पोर्नोग्राफिक एक्टिविटीज में इन्वॉल्व था डायरेक्टली, और उस दौरान वो अगर सेक्शन 3, सेक्शन 5, सेक्शन 7 या फिर सेक्शन 9 में जो ऑफेंस बता रखे हैं उनमें से कोई भी ऑफेंस चाइल्ड के साथ अगर किया, तो यहाँ पे सेक्शन 13 वाले ऑफेंस की जो सजा बता रखी है सेक्शन 14 में, उस सजा के साथ साथ इनमें से किसी भी सेक्शन के तहत जो ऑफेंस वो कर रहा है उस ऑफेंस के लिए जो रिस्पेक्टिव सेक्शन में सजा बता रखी है उस सजा के लिए भी लायबल होगा। सेक्शन 15 में उस पर्सन को किया जाता है पनिश जो किसी भी फॉर्म ऑफ मीडिया में ऐसा पोर्नोग्राफिक मटेरियल जिसमें चाइल्ड इन्वॉल्व है स्टोर करता है या फिर पोजेस करता है इनमें से किसी भी मकसद के लिए। लाइक सेक्शन 45 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने बाय रूल्स प्रिस्क्राइब किया हुआ है कि इस तरह का चाइल्ड पोर्नोग्राफिक मटेरियल किस तरीके से डिलीट करना है, डिस्ट्रॉय करना है या उसके बारे में डेजिग्नेट अथॉरिटी को रिपोर्ट करनी है। तो अगर उस तरीके से वो पर्सन जो इस तरह के मटेरियल को पोजेस या स्टोर किया हुआ है डिलीट करने में, डिस्ट्रॉय करने में, रिपोर्ट करने में फेल हो जाता है। क्यों होता है फेल? ताकि वो उस चाइल्ड पोर्नोग्राफिक मटेरियल को शेयर कर सके या फिर ट्रांसमिट कर सके। तो फर्स्ट कन्विक्शन पर वो फिर लायबल होगा उतने फाइन के लिए जो कम से कम 5,000 रुपए तक का तो होगा ही। सेकेंड टाइम अगर फिर से वो कन्विक्ट होता है सेम ऑफेंस के लिए, तो तब वो लायबल होगा उतने फाइन के लिए जो कम से कम दस हजार रुपये तक का तो होगा ही। वहीं अगर चाइल्ड पोर्नोग्राफिक मटेरियल को स्टोर या फिर पजेस करने के पीछे उस पर्सन का इंटेंशन रिपोर्टिंग करना या उसको एज अ एविडेंस यूज करना नहीं है, बल्कि किसी और ही तरीके से किसी भी टाइम उसको ट्रांसमिट करने का, प्रोपोगेट करने का, डिस्प्ले करने का या डिस्ट्रीब्यूट करने का उस पर्सन का इंटेंशन है, तो तब वो पर्सन लायबल होगा उतने इम्प्रिजनमेंट के लिए जो एक्सटेंड कर सकता है तीन साल तक, या फिर वो लायबल होगा फाइन के लिए, या फिर इन दोनों पनिशमेंट के लिए। वहीं अगर उस पर्सन का चाइल्ड पोर्नोग्राफिक मटेरियल को स्टोर या पजेस करने के पीछे इरादा क्या है, इरादा है ये कि वो उसको यूज करना चाहता है कमर्शियल पर्पसेस के लिए, तो तब वो फर्स्ट टाइम अगर इस ऑफेंस के लिए कन्विक्ट होगा तो वो लायबल होगा उतने इम्प्रिजनमेंट के लिए जो कम से कम तीन साल का होगा और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच साल तक का हो सकता है, या फिर फाइन के लिए लायबल होगा या फिर दोनों के लिए। एंड सेकेंड टाइम अगर फिर से वो कन्विक्ट होता है सिमिलर ऑफेंस के लिए तो तब वो लायबल होगा कम से कम पाँच साल तक के कारावास के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा सात साल तक के कारावास के लिए, प्लस फाइन भी उसके ऊपर लगाया जाएगा। चैप्टर नंबर फोर में सबसे पहले सेक्शन सिक्सटीन में बता रखा है कि ऑफेंस का अबेटमेंट क्या होता है, सेक्शन सेवनटीन में बता रखा है उसका पनिशमेंट, देन सेक्शन एटीन में ऑफेंस को कमिट करने के अटैम्प्ट का पनिशमेंट बता रखा है। तो जो सेक्शन सिक्सटीन है, जैसे कि यहाँ पर ऑफेंस का अबेटमेंट क्या होता है ये बता रखा है, तो आप इसको ना आप रिलेट कर सकते हो आईपीसी के सेक्शन वन हंड्रेड सेवन से, जहां पर बता रखा है कि अबेटमेंट तीन तरीके से किया जा सकता है। पहला बाय इंस्टिगेशन, दूसरा बाय कॉन्स्पिरेसी, तीसरा बाय इंटेंशनल एडिंग। वही चीज़ यहाँ पे कह रहे हैं कि एक पर्सन किसी ऑफेंस के लिए अबेटमेंट किया है, ऐसा तब कहा जाएगा जब उस ऑफेंस को कमिट करने के लिए वो किसी पर्सन को इंस्टिगेट किया हो, तो तब हो जाएगा अबेटमेंट बाय इंस्टिगेशन। सेकेंडली, अगर वो इंगेज हुआ हो एक या एक से ज्यादा लोगों के साथ उस ऑफेंस को कमिट करने की कॉन्स्पिरेसी में, और उस कॉन्स्पिरेसी की परसुएंस में उस ऑफेंस को कमिट करने के लिए कोई एक्ट या इलीगल ओमिशन किया गया हो, तो तब कहा जाएगा कि वो पर्सन उस ऑफेंस का अबेटमेंट किया है बाय कॉन्स्पिरेसी। थर्डली, वो पर्सन इंटेंशनली एड किया हो उस ऑफेंस को कमिट करने के लिए कोई एक्ट करके या कोई इलीगल ओमिशन करके, तब कहा जाएगा कि वो उस ऑफेंस का अबेटमेंट किया है बाय इंटेंशनल एडिंग। एक्सप्लेनेशन वन में बताया गया है कि कब कहा जाएगा कि कोई ऑफेंस करने के लिए कोई इंस्टिगेट किया है, और एक्सप्लेनेशन सेकंड एंड थर्ड बताता है कि कब कहा जाएगा कि कोई एक्ट करने के लिए कोई पर्सन एड किया है। सेक्शन सेवनटीन में बता रहे हैं कि ऑफेंस का अबेटमेंट करने वाला जो पर्सन होता है, यानी कि जो अबेटर होता है, उसको क्या पनिशमेंट दी जाएगी। तो जिस ऑफेंस का उसने किया है अबेटमेंट, उसके अबेटमेंट के कंसिक्वेंस में अगर कोई एक्ट कमिट कर दिया जाता है तो तब उस ऑफेंस के लिए जो बाय द लॉ पनिशमेंट बता रखी है उसी पनिशमेंट के लिए यहाँ पर अबेटर भी लायबल होगा। और कोई एक्ट अबेटमेंट के कंसिक्वेंस में किया गया ऐसा तब कहा जाएगा जब अबेटर के द्वारा किए गए इंस्टिगेशन, कॉन्स्पिरेसी या फिर एड की वजह से वो एक्ट हुआ है कमिट। सेक्शन 18 में बता रहे हैं कि अगर इस एक्ट के तहत जो ऑफेंस बता रखे हैं उन ऑफेंस को कमिट करने के लिए या फिर उन ऑफेंस के कमीशन को कॉज करने के लिए कोई पर्सन अटैम्प्ट करता है and towards the commission of such offence वो व्यक्ति कोई एक्ट करता है, तो तब वो लायबल होगा उस ऑफेंस के लिए जो लॉन्गेस्ट इम्प्रिजनमेंट की सजा प्रिस्क्राइब है उसके हाफ इम्प्रिजनमेंट के लिए या फिर फाइन के लिए या फिर दोनों के लिए। फॉर एग्जाम्पल, उस ऑफेंस के लिए प्रिस्क्राइब है मैक्सिमम ट्वेंटी इयर्स की पनिशमेंट, तो तब वो यहाँ पर इसके हाफ के लिए लायबल होगा, यानी कि टेन इयर्स के लिए। वहीं अगर इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ प्रिस्क्राइब है मैक्सिमम पनिशमेंट, तो तब इसका हाफ क्या होगा? तो इसका हाफ कैलकुलेट करने के लिए हम लेंगे फ्रैक्शन कहाँ से, आईपीसी के सेक्शन 57 से, जो कि ऐसे मकसद के लिए बताता है कि इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ इक्विवेलेंट होगी ट्वेंटी ईयर्स के, और फिर ट्वेंटी ईयर्स का हाफ होगा टेन ईयर्स। तो तब इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ जिस ऑफेंस के लिए प्रिस्क्राइब है पनिशमेंट, उस ऑफेंस के अटैम्प्ट में पर्सन को इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ का हाफ कितना मिलेगा, टेन ईयर्स। तो ये हो गया आपका सेक्शन 18। चैप्टर फिफ्थ में बता रखा है POCSO Act के तहत मामलों की रिपोर्टिंग करने का प्रोसीजर सेक्शन 19 से 23 तक के प्रोविजन में। तो सबसे पहले बता रहे हैं सेक्शन 19 में कि ऐसे ऑफेंसेस की रिपोर्टिंग कैसे की जाएगी। तो कह रहे हैं कि सीआरपीसी में कुछ भी क्यों ना लिखा हो, वो चाहे भाड़ में, अगर किसी भी पर्सन को इंक्लूडिंग द चाइल्ड एप्रीहेंशन होती है कि POCSO Act के तहत कोई ऑफेंस कमिट किया जा सकता है, या फिर जानकारी होती है कि POCSO Act के तहत कोई ऑफेंस कमिट किया गया है, तो तब उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो इस चीज़ की इंफॉर्मेशन देंगे स्पेशल जुवेनाइल पुलिस यूनिट को या फिर लोकल पुलिस को। वहीं अगर वो ये चीज़ करने में फेल हो जाते हैं एक्सेप्ट दी चाइल्ड, तो वो एज पर सेक्शन 21 लायबल होंगे उतने इम्प्रिजनमेंट के लिए जो एक्सटेंड हो सकता है छह महीने तक, या फिर फाइन के लिए, या फिर दोनों के लिए। वहीं अगर ये चीज़ करने में फेल होता है किसी कंपनी का या इंस्टीट्यूशन का कोई पर्सन जो कि वहां पर इंचार्ज है, वो वो भी कब, जब जो ऑफेंस है वो किया है उसके सबॉर्डिनेट ने, तो तब वो लायबल होगा उतने इम्प्रिजनमेंट के लिए जो एक्सटेंड कर सकता है एक साल तक प्लस फाइन के लिए भी। बाकी इस सेक्शन के तहत पनिशमेंट की लायबिलिटी किसी चिल्ड्रन के ऊपर नहीं आती है। आगे सेक्शन 19 में कह रहे हैं कि जब इंफॉर्मेशन मिलती है इनको, तो फिर इनकी जिम्मेवारी बनती है कि वो उसकी रिपोर्ट बनाएंगे। कैसे? वो उसको एक एंट्री नंबर देंगे और उसको वो रिकॉर्ड करेंगे राइटिंग में और वो चीज़ वो पढ़कर सुनाएंगे इन्फॉर्मेंट को और उसको वो एंटर करेंगे उस बुक में जो कि उनके द्वारा कैप्ट की जाती है। तो यहाँ पर अगर ये चीज़ करने में यानी कि रिपोर्ट को रिकॉर्ड करने में अगर ये फेल हो जाते हैं तो एज पर सेक्शन 21 ये लायबल होंगे उतने इम्प्रिजनमेंट के लिए जो एक्सटेंड कर सकता है सिक्स मंथ तक या फिर फाइन के लिए या फिर दोनों के लिए। सेक्शन 19 में आगे ये कह रहे हैं कि अगर रिपोर्टिंग की है चिल्ड्रन ने तो तब उसको रिकॉर्ड किया जाना चाहिए सिंपल लैंग्वेज में ताकि उसके कंटेंट जो बच्चा है वो समझ सके। वहीं अगर कंटेंट उस लैंग्वेज में नहीं रिकॉर्ड किए गए हैं जो कि बच्चा समझ सक रहा हो या फिर अगर ज़रूरी है तो तब उस बच्चे को ट्रांसलेटर या फिर इंटरप्रेटर असिस्ट करने के लिए प्रोवाइड किया जाएगा। ऐसा ट्रांसलेटर या फिर ऐसा इंटरप्रेटर जो ऐसी क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस रखता हो जिसको वो पेमेंट फीस के रूप में दी जाएगी जैसा कि प्रिस्क्राइब करेगी कौन, central government under section 45 official gazette में नोटिफिकेशन पास करके रूल बनाकर। आगे सेक्शन 19 में कह रहे हैं कि स्पेशल जुवेनाइल पुलिस यूनिट या फिर लोकल पुलिस अगर सेटिस्फाई होती है कि चाइल्ड को ना जिसके अगेंस्ट ऑफेंस कमिट हुआ है ज़रूरत है केयर एंड प्रोटेक्शन की, तो वो इस चीज़ के राइटिंग में रीजंस रिकॉर्ड करके तुरंत अरेंजमेंट करेगी ऐसे ताकि चाइल्ड को केयर एंड प्रोटेक्शन दिया जा सके। और वो ये चीज़ कर सकते हैं कि within 24 hours of the report child को शेल्टर होम में भेज सकते हैं या फिर नियरेस्ट हॉस्पिटल में दे सकते हैं। और इस चीज़ की तुरंत रिपोर्ट ये करेंगे किसको, चाइल्ड वेलफेयर कमेटी को एंड स्पेशल कोर्ट को। वहीं अगर स्पेशल कोर्ट नहीं डेजिग्नेट किया गया है सेक्शन 28 के तहत तो तब कोर्ट ऑफ सेशन को। और रिपोर्ट के साथ साथ इस चीज़ की भी डिटेल वो देंगे इन्हें कि चाइल्ड को केयर एंड प्रोटेक्शन की ज़रूरत है और इस चीज़ के लिए हमने ये ये स्टेप्स वगैरह उठाए हैं। बाकी यहाँ पर कह रहे हैं कि अगर कोई पर्सन सबसेक्शन 1 के तहत गुड फेथ में इंफॉर्मेशन दे रहा है तो इस चीज़ के लिए ना वो किसी भी तरह की सिविल या क्रिमिनल लायबिलिटी के लिए लायबल नहीं होगा। ऑलराइट, तो ये हो गया सेक्शन 19। सेक्शन 20 में कह रहे हैं कि अगर कोई सेक्सुअली एक्सप्लॉइटेटिव मटेरियल है जिसमें चाइल्ड इन्वॉल्व है, या फिर कोई पोर्नोग्राफिक मटेरियल है, या कोई सेक्सुअली रिलेटेड मटेरियल है, या कोई चाइल्ड का ऑब्सीन रिप्रेजेंटेशन करने वाला मटेरियल है, तो उसके बारे में media, hotels, lodges, hospital, clubs, studios, photographic facilities के जो पर्सनल है ना, उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे किसको, उसके बारे में वो रिपोर्ट करे किसको, स्पेशल जुवेनाइल पुलिस यूनिट को या फिर लोकल पुलिस को। वहीं अगर ये चीज़ करने में वो फेल हो जाते हैं तो वो एज पर सेक्शन 21 लाइबल होंगे उतने इम्प्रिजनमेंट के लिए जो एक्सटेंड कर सकता है छः महीने तक, या फिर फाइन के लिए, या फिर दोनों के लिए। और वो यहाँ पर ये डिफेंस नहीं ले सकता है कि हमारा जो संस्थान है, एस्टेब्लिशमेंट है, वो काफ़ी बड़ा है, काफ़ी नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ वहाँ पे काम कर रहे हैं, हर चीज़ की इन्फॉर्मेशन हम कैसे दे सकते हैं भाई, इतनी बड़ी बड़ी चीज़ों से हम डील कर रहे हैं। तो ये ऐसा टाइप का डिफेंस यहाँ पे ये लोग नहीं ले सकते हैं, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन रही है यहाँ पे सेक्शन 20 में। सेक्शन 22 में देखो ये कह रहे हैं कि अगर सेक्शन 3, 5, 7 एंड 9 में जो ऑफेंस बता रखे हैं उन ऑफेंस के बारे में किसी पर्सन के अगेंस्ट फॉल्स इन्फॉर्मेशन दी जाती है या फॉल्स कंप्लेंट की जाती है इस इंटेंशन से ताकि उस पर्सन को ह्यूमिलिएट किया जा सके, एक्सटॉर्ट किया जा सके, धमकाया जा सके, डिफेम किया जा सके, तो तब फॉल्स इन्फॉर्मेशन देने वाला पर्सन या फॉल्स कंप्लेंट करने वाला पर्सन लाइबल होगा उतने इम्प्रिजनमेंट के लिए जो एक्सटेंड कर सकती है छः महीने तक, या फिर फाइन के लिए, या फिर दोनों के लिए। वहीं अगर ये फॉल्स इन्फॉर्मेशन या फॉल्स कंप्लेंट किया है कोई चाइल्ड, तो तब उसके ऊपर इस तरह की कोई पनिशमेंट इम्पोज नहीं की जाएगी। वहीं अगर चाइल्ड के अलावा कोई पर्सन ऐसे ऑफेंसेस के बारे में फॉल्स कंप्लेन करता है या फॉल्स इन्फॉर्मेशन देता है जानते हुए कि ये फॉल्स है, ताकि POCSO Act के तहत जो ऑफेंस है उसका विक्टिम चाइल्ड को बनाया जा सके, तो तब वो पर्सन लायबल होगा उतने इम्प्रिजनमेंट के लिए जो एक्सटेंड हो सकती है एक साल तक, या फिर फाइन के लिए, या फिर दोनों के लिए। सेक्शन 23 में सबसे पहले मीडिया के ऊपर ये रोक लगाई गई है कि मीडिया बिना कंप्लीट और ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन के चाइल्ड पर कोई भी रिपोर्ट नहीं करेगी, ना ही कोई कमेंट करेगी ऐसा जिसका इफेक्ट चाइल्ड की रेपुटेशन को कम करना हो या चाइल्ड की प्राइवेसी को इन्फ्रिंज करना हो। क्योंकि मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्या कि अगर वो कोई रिपोर्ट वगैरह करती है तो वो उसमें डिस्क्लोज नहीं करेगी चाइल्ड की आइडेंटिटी, लाइक चाइल्ड का name, address, photograph, family details, school, neighbourhood या कोई भी ऐसा पर्टिकुलर चाइल्ड के बारे में जिससे चाइल्ड की आइडेंटिटी डिस्क्लोज हो सके, वो रिपोर्ट में मीडिया ने डिस्क्लोज नहीं करना है। बट यहाँ पर डिस्क्लोजर का परमिशन दे सकती है इस एक्ट के तहत मामले को ट्राई करने के लिए कॉम्पिटेंट जो है स्पेशल कोर्ट, वो वो भी कब, जब ऐसा करना चाइल्ड के इंटरेस्ट में हो, और ऐसा करते टाइम उसने करने होंगे राइटिंग में रीजंस रिकॉर्ड। बाकी जो मीडिया है, स्टूडियो है, फोटोग्राफिक फैसिलिटीज हैं, ये जॉइंटली एंड सेवरली लायबल हो सकते हैं for the acts and omissions of their employees. और मीडिया पर सबसेक्शन 1 एंड सबसेक्शन 2 में जो चीज़ें करने से रोक लगाई गई है, अगर वो वो चीज़ करती है तो फिर उसकी लायबिलिटी आएगी कम से कम छः महीने तक के कारावास की और मैक्सिमम एक साल तक के कारावास की, या फिर फाइन, या फिर दोनों की।
चैप्टर नंबर सिक्स में चाइल्ड के स्टेटमेंट को रिकॉर्ड करने का प्रोसीजर बता रखा है सेक्शन 24 से लेकर 27 तक के प्रोविजन में। तो सबसे पहले सेक्शन 24 में बता रहे हैं कि चाइल्ड के स्टेटमेंट को रिकॉर्ड कैसे किया जाएगा। तो सबसे पहले कह रहे हैं कि चाइल्ड के स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए जाएंगे या तो उसके रेजिडेंस पे या फिर उस जगह जहां पर वो यूजुअली रहता है या फिर उसकी चॉइस की प्लेस पर, और जितना पॉसिबल हो सकता है उतनी कोशिश ये की जाएगी कि चाइल्ड के स्टेटमेंट रिकॉर्ड करे वुमेन पुलिस ऑफिसर जो कि एसआई की रैंक से नीचे की नहीं है, और पुलिस ऑफिसर रिकॉर्ड करना चाहिए विदाउट यूनिफॉर्म। और इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर की ये ड्यूटी है कि वो ऐसा बंदोबस्त करने चाहिए कि जब वो चाइल्ड को एग्जामिन कर रहे हों उस दौरान किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में चाइल्ड एक्यूज के किसी भी तरीके से कांटेक्ट में ना आए, और वो चाइल्ड को पुलिस स्टेशन में ओवरनाइट डिटेन नहीं करेंगे किसी भी रीजन के लिए। और पुलिस ऑफिसर की ये भी ड्यूटी है कि वो ये चीज़ इंश्योर करेंगे कि चाइल्ड की आइडेंटिटी पब्लिक मीडिया से बची रहे, पब्लिक मीडिया में डिस्क्लोज ना हो, जब तक कि इस चीज़ की परमिशन चाइल्ड के इंटरेस्ट के लिए बाय द स्पेशल कोर्ट नहीं दे दी जाती है। बाकी ये ध्यान रखना है कि अगर चाइल्ड विटनेस टेस्टिमनी देता है और उसकी टेस्टिमनी रैशनल होती है, कंसिस्टेंट होती है एंड क्रेडिबल होती है, तो तब ज़रूरत नहीं होती है इस चीज़ के सर्टिफिकेट की कि वो टेस्टिमनी देने के लिए कॉम्पिटेंट था या नहीं। ऑलराइट, सेक्शन 25 देखो ये कहता है कि अगर चाइल्ड के स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए जा रहे हैं सीआरपीसी के सेक्शन 164 के तहत बाय द मजिस्ट्रेट, तो तब जैसे लफ्जों में उसने स्टेटमेंट दिया वैसे ही उनको रिकॉर्ड करने की जिम्मेवारी है मजिस्ट्रेट के ऊपर। एंड सेक्शन 164 सबसेक्शन 1 में दिए गए पहले प्रोवाइजो में जैसे कि रिक्वायरमेंट दी गई है ये कि एक्यूज का एडवोकेट प्रेजेंट रहना चाहिए, इस रिक्वायरमेंट को चाइल्ड के स्टेटमेंट सेक्शन 164 ऑफ सीआरपीसी के तहत रिकॉर्ड करते टाइम ओवरलुक किया जाएगा क्योंकि वो यहाँ पर अप्लाई नहीं होगी। और मजिस्ट्रेट के ऊपर ये चीज़ मैंडेटरी है कि जब उसके पास फाइल की जाती है अंडर सेक्शन 173 ऑफ सीआरपीसी फाइनल रिपोर्ट, तो तब चाइल्ड एंड पेरेंट्स को मजिस्ट्रेट प्रोवाइड करना चाहिए सेक्शन 207 के तहत जो डॉक्यूमेंट स्पेसिफाई किए गए हैं सीआरपीसी में उनकी कॉपी। सेक्शन 26 में कुछ एडिशनल प्रोविजन दिए गए हैं चाइल्ड के स्टेटमेंट रिकॉर्डिंग करने के रिगार्डिंग। तो ये सबसे पहले जनरली ये कह रहे हैं कि मजिस्ट्रेट या पुलिस ऑफिसर अगर रिकॉर्ड कर रहे हैं चाइल्ड के स्टेटमेंट, तो वो एग्जैक्टली जैसा कि चाइल्ड बोल रहा है वैसे ही उसको रिकॉर्ड करने चाहिए, और रिकॉर्ड करने चाहिए चाइल्ड के पेरेंट की प्रेजेंस में या फिर किसी ऐसे अदर पर्सन की प्रेजेंस में जिसमें चाइल्ड को ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस है। और while recording the statement of child, magistrate या फिर पुलिस ऑफिसर अगर ज़रूरत पड़े तो क्या कर सकते हैं, असिस्टेंस ले सकते हैं ट्रांसलेटर की और इंटरप्रेटर की। वहीं अगर जो चाइल्ड है वो मेंटल है या फिर फिजिकल डिसेबिलिटीज से सफ़र कर रहा है तो तब मजिस्ट्रेट और पुलिस ऑफिसर मदद ले सकते हैं स्पेशल एजुकेटर की या किसी भी ऐसे पर्सन की जो फैमिलियर हो चाइल्ड की कम्युनिकेशन से, या फिर इस फील्ड के एक्सपर्ट की यहाँ पर मदद ली जा सकती है। और यहाँ पर जिनकी भी मदद ली जा रही है वो रखने चाहिए ऐसी क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस और उनको ऐसा फीस पे किया जाना चाहिए जैसा कि अंडर सेक्शन 45 ऑफिशियल गजट में नोटिफिकेशन पास करके सेंट्रल गवर्नमेंट रूल के द्वारा प्रिस्क्राइब करती है। और जब भी पॉसिबल हो तब मजिस्ट्रेट और पुलिस ऑफिसर चाइल्ड के statement audio video electronic means के जरिए भी रिकॉर्ड करने चाहिए। सेक्शन 27 चाइल्ड के मेडिकल एग्जामिनेशन की बात करता है। ये कहता है कि POCSO Act के तहत अगर किसी चाइल्ड के अगेंस्ट हुआ है ऑफेंस तो उसका मेडिकल एग्जामिनेशन किया जाएगा ऐसे जैसे कि सीआरपीसी के सेक्शन 164 ए में किया जाता है। फर्क नहीं पड़ता है कि उस ऑफेंस की एफआईआर रजिस्टर हो गई है या कंप्लेंट वगैरह रजिस्टर हो गई है या रजिस्टर नहीं हुई है। और अगर जिस विक्टिम का मेडिकल एग्जामिनेशन किया जा रहा है वो है गर्ल चाइल्ड, तो तब मेडिकल एग्जामिनेशन किया जाना चाहिए बाय अ वुमन डॉक्टर। और यहाँ पर मेडिकल एग्जामिनेशन चाइल्ड का किया जाना चाहिए या तो चाइल्ड के पेरेंट्स की प्रेजेंस में या फिर किसी अदर ऐसे पर्सन की प्रेजेंस में जिस पर चाइल्ड को ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस हो। और अगर ये लोग प्रेजेंट नहीं है ड्यूरिंग दी मेडिकल एग्जामिनेशन किसी भी रीज़न की वजह से, तो तब मेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जाएगा ऐसी महिला की उपस्थिति में जिसको नॉमिनेट करेगा मेडिकल इंस्टीट्यूशन का हेड। POCSO Act के तहत जो ऑफेंस बता रखे हैं उनसे डील करने के लिए स्पेशल कोर्ट के रिगार्डिंग चैप्टर नंबर 7 में सेक्शन 28 से लेकर 32 तक के प्रोविजन दिए गए हैं। और सेक्शन 12 में हमने ये पढ़ा ही था कि स्पेशल कोर्ट का मतलब है उस कोर्ट से जिसको डेजिग्नेट किया गया है अंडर सेक्शन 28। सेक्शन 28 ये कहता है कि स्टेट गवर्नमेंट हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की कंसल्ट लेकर ऑफिशियल गजट में नोटिफिकेशन पास करके हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक कोर्ट ऑफ सेशन को POCSO Act के तहत ऑफेंसेस का स्पीडी ट्रायल करने के लिए स्पेशल कोर्ट के रूप में डेजिग्नेट करेगी। और अगर commission for protection of child right act 2005 के तहत किसी कोर्ट ऑफ सेशन को नोटिफाई किया गया है चिल्ड्रंस कोर्ट के रूप में या फिर किसी अदर एग्जिस्टिंग लॉ के तहत सिमिलर पर्पस के लिए कोई स्पेशल कोर्ट डेजिग्नेट की गई है, तो तब सेक्शन 28 के पर्पस के लिए इन्हीं को डीम किया जाएगा स्पेशल कोर्ट। और जो स्पेशल कोर्ट है जब वो इस एक्ट के तहत किसी ऑफेंस को ट्राई कर रही है, अगर उस ऑफेंस के ऑफेंडर के ऊपर सीआरपीसी के प्रोविजन के तहत किसी अदर ऑफेंस का चार्ज लगाया जा सकता है, तो तब उस ऑफेंस के लिए भी यहाँ पर उस एक्यूज पर्सन को स्पेशल कोर्ट ट्राई करेगी। और आईटी एक्ट में चाहे कुछ भी क्यों ना लिखा हो, वो जाए भाड़ में, आईटी एक्ट के सेक्शन 67 बी में जो ऑफेंस बता रखा है उस ऑफेंस को ट्राई करने का भी स्पेशल कोर्ट को जुरिस्डिक्शन होगा, स्पेशली तब जब वो ऑफेंस रिलेटेड हो ऐसे सेक्सुअली एक्सप्लिसिट मटेरियल के पब्लिकेशन या ट्रांसमिशन से जो डिपिक्ट कर रहा है चिल्ड्रन को किसी भी एक्ट में या कंडक्ट में या किसी भी मैनर में, या जो फैसिलिटेट कर रहा है online child abuse. Section 29 presumption के रिगार्डिंग ये प्रोविजन करता है कि section 3, 5, 7 and 9 of POCSO Act के तहत अगर किसी ऑफेंस को कमिट करने के लिए या उसका अबेटमेंट करने के लिए या उसको कमिट करने के अटैम्प्ट करने के लिए किसी पर्सन को प्रोसिक्यूट किया जा रहा है, तो तब स्पेशल कोर्ट यहाँ पर प्रिज्यूम करेगी कि वो पर्सन वो ऑफेंस कमिट किया है या उसका अबेटमेंट किया है या फिर उसको कमिट करने का अटैम्प्ट किया है, जब तक कि इसके कॉन्ट्ररी प्रूव नहीं कर दिया जाता। और ये जो प्रिजम्पशन है ये है रिबिटल प्रिजम्पशन ऑफ लॉ, जिसके कॉन्ट्ररी प्रूफ देकर इस प्रिजम्पशन को रिबट किया जा सकता है। सेक्शन 30 में कल्पेबल मेंटल स्टेट के रिगार्डिंग प्रिजम्पशन दे रखी है। ये ये कह रहे हैं कि किसी प्रोसिक्यूशन में किसी ऑफेंस के लिए इस एक्ट के तहत अगर रिक्वायर है कल्पेबल मेंटल स्टेट का होना, फॉर एग्जाम्पल सेक्शन 7 के तहत सेक्सुअल असॉल्ट का ऑफेंस हुआ है, तो सेक्सुअल असॉल्ट वाले ऑफेंस के लिए चाहिए होती है सेक्सुअल इंटेंट, तो ये कल्पेबल मेंटल स्टेट होनी चाहिए कि उसकी। तो यहाँ पर स्पेशल कोर्ट ये शेल प्रेज्यूम करेगी कि हाँ ये मेंटल स्टेट थी एग्जिस्टेंस में at the time of commission of that offence by the accused. अब ये एक्यूज के ऊपर है कि वो इस प्रिजम्पशन को कोर्ट की डिस्प्रूव करे, क्योंकि ये है रिबटल प्रिजम्पशन ऑफ लॉ। तो जो एक्यूज है वो खुद को डिफेंड कर सकता है ये प्रूव करके कि वो मेंटल स्टेट उस टाइम पर नहीं थी जब उसने वो ऑफेंस कमिट किया। और यहाँ पे कोई fact before the special court prove करना पड़ेगा बियॉन्ड द रीजनेबल डाउट, तभी उस फैक्ट के एग्जिस्टेंस को कोर्ट बिलीव करेगी। यहाँ पर सिर्फ प्रिपॉन्डरेंस ऑफ प्रोबेबिलिटी वाला प्रिंसिपल नहीं चलेगा, यहाँ पर एक्यूज को भी बियॉन्ड द रीजनेबल डाउट जाके प्रूव करना पड़ेगा कि उसकी वो कल्पेबल मेंटल स्टेट नहीं थी। और यहाँ पर कल्पेबल मेंटल स्टेट का मतलब क्या क्या हो सकता है, जैसे कि intention, motive, knowledge of fact and belief in that fact, या फिर reason to believe in that fact. Section 31 में सीआरपीसी का एप्लीकेशन बता रहे हैं स्पेशल कोर्ट के समक्ष चल रही प्रोसीडिंग में। कह रहे हैं कि इस एक्ट में अगर कहीं कहीं पर बताया गया है कि इस अकॉर्डिंग चला जाएगा तो उस चीज को सेव करते हुए कह रहे हैं कि बाकी सीआरपीसी में जो प्रोविजन है including the bail and bond वाले प्रोविजन, वो यहाँ पर स्पेशल कोर्ट के समक्ष चल रही प्रोसीडिंग्स में भी अप्लाई होंगे और यहाँ पर स्पेशल कोर्ट को डीम किया जाएगा सेशन कोर्ट सीआरपीसी के प्रोविजन अप्लाई करने के लिए। और जो पर्सन कंडक्ट कर रहा है prosecution before the special court उसको डीम किया जाएगा public prosecutor. And under section 32 special public prosecutor भी अपॉइंट किया जा सकता है by the state government official gazette में नोटिफिकेशन पास करके for conducting cases only under the provision of this act. और किसको स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर के रूप में अपॉइंट किया जा सकता है? उसको किया जा सकता है जिसको as an advocate at least 7 years of practice का एक्सपीरियंस हो। और जो यहाँ पर स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर के रूप में अपॉइंट किया जा रहा है उसको डीम किया जाएगा सीआरपीसी के सेक्शन 2 क्लोज यू के तहत public prosecutor and accordingly CrPC के प्रोविजन उसके ऊपर भी अप्लाई होंगे। चैप्टर नंबर 8 में स्पेशल कोर्ट के प्रोसीजर एंड पावर के रिगार्डिंग एंड एविडेंस कैसे रिकॉर्ड किए जाएँगे इस चीज के रिगार्डिंग सेक्शन 33 से लेकर 38 तक के प्रोविजन दे रखे हैं। सबसे पहले सेक्शन 33 में बता रहे हैं कि स्पेशल कोर्ट के समक्ष जब प्रोसीडिंग चलेगी तो उसका क्या प्रोसीजर होगा और स्पेशल कोर्ट को क्या पावर्स होंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले ये कह रहे हैं कि बिना एक्यूज के ट्रायल के लिए स्पेशल कोर्ट के समक्ष कमिट हुए जो स्पेशल कोर्ट है वो ऑफेंस का कॉग्निजेंस ले सकती है कंप्लेंट पर या फिर पुलिस रिपोर्ट पर। यानी कि एक तरीके से ये चीज जो है ना, ये इस बात का एक्सेप्शन है। किस बात का? जो हम पढ़ते हैं सीआरपीसी के सेक्शन 193 में कि जो कोर्ट ऑफ सेशन है वो किसी भी ऑफेंस का डायरेक्ट कॉग्निजेंस नहीं ले सकती है, तब लेती है कॉग्निजेंस जब कमिट होके मामला मजिस्ट्रेट के द्वारा भेजा जाता है कोर्ट ऑफ सेशन को। इस चीज का एक एक्सेप्शन तो हमने देखा था सेक्शन 199 सबसेक्शन 2 ऑफ सीआरपीसी में, बट दूसरा एक्सेप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा है क्योंकि ये जो स्पेशल कोर्ट यहाँ पर कॉग्निजेंस ले रही है ये इनडायरेक्टली है तो कोर्ट ऑफ सेशन ही ना। सेकेंडली यहाँ पर ये कह रहे हैं कि स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर या फिर एक्यूज के तरफ से जो भी काउंसिल अपीयर हो रहा है वो जब चाइल्ड का चल रहा है examination in chief, cross examination या फिर री एग्जामिनेशन, तब वो क्या कर सकते हैं, स्पेशल कोर्ट को क्वेश्चंस वगैरह कम्युनिकेट कर सकते हैं कि ये क्वेश्चंस आप ना चाइल्ड से पूछना, एंड फिर वो क्वेश्चंस स्पेशल कोर्ट चाइल्ड से पूछेगी। और यहाँ पर कुछ ड्यूटीज हैं स्पेशल कोर्ट की, जैसे कि जब ट्रायल चलेगा तो तब फ्रिक्वेंट ब्रेक्स वगैरह भी वो चाइल्ड को प्रोवाइड कर सकती है जब जब ज़रूरी लगे तब तक, और वो ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट करेगी जो बिल्कुल चाइल्ड फ्रेंडली हो। कैसे? वो उसके किसी फैमिली मेंबर या गार्जियन या फ्रेंड या फिर रिलेटिव या फिर जिस भी पर्सन में बच्चे को ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस है उसकी प्रेजेंस में ट्रायल वगैरह कंडक्ट करेगी ताकि चाइल्ड फ्रेंडली एटमॉस्फेयर क्रिएट हो। और वो ये इंश्योर करेगी कि चाइल्ड को ना बार बार टेस्टिफाई करने के लिए कोर्ट में ना बुलाया जाए और वो परमिट नहीं करेगी एग्रेसिव टाइप के क्वेश्चन या करेक्टर असैसिनेशन क्वेश्चन चाइल्ड से पूछे जाना। और साथ ही इंश्योर करेगी कि जो चाइल्ड की डिग्निटी है वो all the time during trial बनी रहे। और स्पेशल कोर्ट इंश्योर करेगी कि जो चाइल्ड की आइडेंटिटी है वो ड्यूरिंग दी इन्वेस्टिगेशन और ट्रायल डिस्क्लोज ना हो। बट वहीं स्पेशल कोर्ट इस चीज का डिस्क्लोजर परमिट कर सकती है राइटिंग में रीजंस रिकॉर्ड करके, कब जब ऐसा परमिट करना चाइल्ड के इंटरेस्ट में हो। और यहाँ पर चाइल्ड की आइडेंटिटी में चाइल्ड की फैमिली, स्कूल, रिलेटिव्स, नेबरहुड या कोई भी अदर इंफॉर्मेशन जो चाइल्ड की आइडेंटिटी रिवील कर सकते हैं वो सब की आइडेंटिटी इंक्लूड होगी। इसके अलावा स्पेशल कोर्ट पनिशमेंट देने के साथ साथ कंपनसेशन दिया जाना भी डायरेक्ट कर सकती है, क्योंकि चाइल्ड को फिजिकल या मेंटल ट्रोमा हुआ है इसलिए, या फिर चाइल्ड का इमीडिएट रिहेबिलिटेशन जरूरी है। और यहाँ पर बॉम्बे हाई कोर्ट ने POCSO Act के तहत जो क्राइम होते हैं उनके कंसिक्वेंस में पैदा होने वाले बच्चे को भी विक्टिम माना था under section two W A of C R P C, और उस बच्चे को भी यहाँ पर कंपनसेशन दिए जाने का ऑर्डर दिया था। इसके अलावा स्पेशल कोर्ट को पावर होती है कि इस एक्ट में जो प्रोविजन दे रखे हैं उसके अधीन रहते हुए स्पेशल कोर्ट वो सारी पावर एक्सरसाइज करेगी जो होती है सीआरपीसी के तहत कोर्ट ऑफ सेशन को, और कोर्ट ऑफ सेशन के समक्ष जो ट्रायल चलता है उसके लिए जो सीआरपीसी में प्रोसीजर स्पेसिफाई किया गया है उसी के अकॉर्डिंग वो ट्राई करेगी POCSO Act के तहत जो ऑफेंस है उनको। अब यहाँ पर सेक्शन 34 सबसे पहली बात ये कहता है कि अगर ऑफेंस इस एक्ट के तहत कमिट किया जाता है बाय अ चाइल्ड तो तब उस चाइल्ड को डील किया जाएगा जेजे एक्ट के प्रोविजंस के अकॉर्डिंग। सेकेंडली, अगर ये सवाल आता है स्पेशल कोर्ट के समक्ष चल रही प्रोसीडिंग में कि कोई पर्सन चाइल्ड है या नहीं, तो तब ये सवाल डिटरमिन करेगी स्पेशल कोर्ट उस पर्सन की एज के संबंध में खुद को सेटिस्फाई करते हुए और ऐसे डिटर्मिनेशन के बारे में रिटर्न रीजंस रिकॉर्ड करके। और यहाँ पर पी युवा प्रकाश वर्सेस स्टेट 2023 के केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह हेल्ड किया था कि school transfer certificate and admission register extracts section 34 of POCSO Act के तहत एज को डिटरमिन करने के लिए रिलायबल सोर्स नहीं है। इसके बजाय जो जेजे एक्ट के सेक्शन 94 में स्टेप्स बता रखे हैं उन स्टेप्स को फॉलो करके यहाँ पर एज को डिटरमिन किया जाना चाहिए। वहीं जो भी मतलब यहाँ पर स्पेशल कोर्ट ने एज डिटरमिन की, देन कोई ऑर्डर वगैरह दिया, तो फिर वो ऑर्डर इस वजह से इनवैलिडेट नहीं किया जाएगा सिर्फ और सिर्फ कि सब्सिक्वेंटली कुछ ऐसा प्रूफ मिला है जो स्पेशल कोर्ट के द्वारा डिटरमिन की गई उस पर्सन की एज को कॉन्ट्राडिक्ट करता है। सेक्शन 35 में सबसे पहले देखो ये कह रहे हैं कि चाइल्ड के जो एविडेंस हैं वो by the special court record किए जाने चाहिए ऑफेंस का कॉग्निजेंस लेने की तारीख से 30 दिन के अंदर। वहीं अगर कुछ डिले वगैरह होता है तो इस चीज़ के वो रीजंस रिकॉर्ड करनी चाहिए। और जो ट्रायल है वो date of taking cognizance of the offence से एक साल के अंदर कंप्लीट होना चाहिए। अभी recently Bablu Yadav versus state of Bihar 2024 के केस में हुआ ये कि एक्यूज का POCSO के तहत ट्रायल, जो ट्रायल कोर्ट है वो एक ही दिन में कंक्लूड कर दी थी। तो फिर पहुँचा गया पटना हाई कोर्ट और पटना हाई कोर्ट ने डिनोवो ट्रायल का ऑर्डर दे दिया और इस ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में अपहेल्ड किया और कहा कि इस तरह से मतलब एक ही दिन में ट्रायल को कंक्लूड कर देना ये क्लियर वायलेशन है नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल का एंड इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 21 का। सेक्शन 36 को आप रिलेट कर सकते हो सीआरपीसी में सेक्शन 273 में जो प्रोवाइजो ऐड किया गया था 2013 में, उस प्रोवाइजो से। वही बात यहाँ पे कह रखी है, कह रहे हैं कि स्पेशल कोर्ट की ये मैंडेटरी ड्यूटी बनती है कि जब वो चाइल्ड के एविडेंस रिकॉर्ड करेगी उस टाइम पे ना उसने ऐसी व्यवस्था बनानी होगी ताकि जो चाइल्ड है वो किसी भी तरीके से एक्यूज को एक्सपोज ना हो। मतलब ऐसा ना हो कि वो किसी भी तरीके से एक्यूज के कॉन्टेक्ट में आ रहा है, लाइक आमने सामने बिठा दिया, ऐसा नहीं करना है। But at the same time ये चीज़ भी इंश्योर करनी है कि जो एक्यूज है वो चाइल्ड के स्टेटमेंट सुन सके और उनको वो कम्युनिकेट कर सके अपने एडवोकेट को। तो इतनी तगड़ी व्यवस्था बनाने के लिए स्पेशल कोर्ट क्या कर सकती है, तो वो यहाँ पर चाइल्ड के स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर सकती है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, या फिर ऐसा कर सकती है कि इधर चाइल्ड के एविडेंस रिकॉर्ड किए जा रहे हैं और बीच में कर्टेन्स वगैरह लगा दी हैं और इधर बिठा दिया है एक्यूज को, या फिर किसी अदर डिवाइस के जरिए ये चीज़ की जा सकती है, या फिर सिंगल विजिबिलिटी मिरर्स के जरिए ये चीज़ की जा सकती है। लाइक इस तरीके से जैसे आपने कोरियन ड्रामाज में देखा होगा या किसी हॉलीवुड मूवी में देखा होगा या किसी बॉलीवुड मूवी में देखा होगा, तो इस तरीके से व्यवस्था बनाई जा सकती है। बट यहाँ पे चाइल्ड को नहीं बिठा रखा है, मैंने एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे ये सीन दिखा दिया। सेक्शन 37 इन कैमरा ट्रायल की बात करता है। ये कहता है कि POCSO के तहत जो मामले का ट्रायल करेगी ना स्पेशल कोर्ट, वो करनी चाहिए in camera trial. In camera trial मतलब बंद कमरे में, प्राइवेसी का ध्यान वगैरह रखते हुए, और वो करनी चाहिए ये ट्रायल चाइल्ड के पेरेंट्स की प्रेजेंस में या फिर किसी अदर पर्सन में अगर चाइल्ड को ट्रस्ट है या कॉन्फिडेंस है तो उसकी प्रेजेंस में। और अगर स्पेशल कोर्ट का ये ओपिनियन है कि चाइल्ड का ना एग्जामिनेशन करने की ज़रूरत है कोर्ट के अलावा किसी और जगह, तो तब वो उस जगह पर चाइल्ड का एग्जामिनेशन करने के लिए कमीशन इशू कर सकती है सेक्शन 284 ऑफ सीआरपीसी के अकॉर्डिंग।
जहां सेक्शन 26 में मजिस्ट्रेट या फिर पुलिस ऑफिसर ले रहे थे असिस्टेंस इंटरप्रेटर की और एक्सपर्ट की चाइल्ड के स्टेटमेंट रिकॉर्ड करते टाइम, वहीं सेक्शन 38 में स्पेशल कोर्ट कर रही है ये चीज चाइल्ड के एविडेंस रिकॉर्ड करते टाइम। यानी कि स्पेशल कोर्ट क्या कर सकती है, चाइल्ड के एविडेंस रिकॉर्ड करते टाइम अगर जरूरत पड़ रही है तो तब ट्रांसलेटर या फिर इंटरप्रेटर की सहायता ले सकती है। वहीं अगर जो चाइल्ड है वो मेंटल या फिजिकल डिसेबिलिटी से सफ़र कर रहा है तो तब किसी स्पेशल एजुकेटर की या किसी ऐसे पर्सन की जो कि चाइल्ड के कम्युनिकेशन स्टाइल के साथ फैमिलियर होता है उनकी मदद ली जा सकती है, या फिर इस फील्ड के किसी एक्सपर्ट की मदद ली जा सकती है। और यहाँ पर जिस भी translator, interpreter, special educator, familiar person या एक्सपर्ट की मदद ली जा रही है वो पोजेस करना चाहिए ऐसे क्वालिफिकेशन और ऐसे एक्सपीरियंस, और उसको उतना फीस दिया जाएगा पेमेंट के रूप में जैसा कि सेक्शन 45 में central government notification official gazette में पास करके रूल बना के करती है प्रेस्क्राइब। अब हमारे पास बचा है POCSO Act का आखिरी चैप्टर, चैप्टर 9, जो कि मिसलिनियस चैप्टर है और इसमें सेक्शन 39 से 46 तक के प्रोविजन दे रखे हैं। सेक्शन 39 स्टेट गवर्नमेंट को पावर दे रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट बनाएगी गाइडलाइन किस चीज के बारे में, इनमें से किसी के भी पार्टिसिपेशन के बारे में। कहाँ पर पार्टिसिपेशन के बारे में, जो POCSO Act के तहत ट्रायल चलेगा ना, उस ट्रायल से पहले एंड ट्रायल की स्टेजेस पर इनके पार्टिसिपेशन के बारे में। क्यों? ताकि ये चाइल्ड को असिस्ट करें, और वो ये चीज़ करेगा इस बारे में अगर कोई रूल्स वगैरह बने हुए हैं उनके अधीन रहते हुए, उनके आगे झुक के रहना पड़ेगा। यानी तो किसके पार्टिसिपेशन के रिगार्डिंग रूल्स बन रहे हैं, एनजीओज के, प्रोफेशनल्स के और इनमें से किसी भी फील्ड के एक्सपर्ट्स के। और यहीं से निकल कर आता है सपोर्ट पर्सन का कॉन्सेप्ट, जिसके अपॉइंटमेंट एंड क्वालिफिकेशंस के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली कुछ डायरेक्शंस इशू किए थे बचपन बचाओ आंदोलन वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया 2023 के केस में। तो वो डायरेक्शंस एक बार आप जरूर चेक कर लेना। और सपोर्ट पर्सन के regarding we the women of India versus union of India 2023 के केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि ये स्टेट के ऊपर ऑब्लिगेटरी है कि वो सेक्सुअल ऑफेंसेस के चाइल्ड विक्टिम को प्रोवाइड करे सपोर्ट पर्सन, और सपोर्ट पर्सन का अपॉइंटमेंट यहाँ पर ऑप्शनल नहीं है और ना ही ये डिपेंड करना चाहिए चाइल्ड के पेरेंट के डिस्क्रिप्शन पे। सेक्शन 40 लीगल प्रैक्टिशनर की असिस्टेंस लेने का राइट देता है। ये कहता है कि सीआरपीसी के सेक्शन 301 में दिए गए प्रोवाइजो में जो लिखा है ना, उसके आगे झुक के रहना पड़ेगा, उसके अधीन रहते हुए ही चाइल्ड की फैमिली या उसका गार्जियन एंटाइटल होगा POCSO Act के तहत किसी ऑफेंस के संबंध में अपनी चॉइस का लीगल काउंसिल से असिस्टेंस लेने के लिए। और अगर वो लीगल काउंसिल अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, तो तब लीगल सर्विस अथॉरिटी के ऊपर मैंडेटरी है कि वो उनको असाइन करेगी, प्रोवाइड करेगी लॉयर। और इस ड्यूटी को ही state of Rajasthan versus Gautam के केस में सुप्रीम कोर्ट ने हाईलाइट किया था। और साथ ही ये भी हाईलाइट किया था कि जो चाइल्ड विक्टिम है उसकी एजुकेशन को कंटिन्यू करना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और जो मॉनेटरी कंपनसेशन होता है ना, सिर्फ वही काफ़ी नहीं होता है रिहेबिलिटेट करने के लिए चाइल्ड विक्टिम को, बल्कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ इस तरह के कैंपेन के तहत चाइल्ड विक्टिम का रिहेबिलिटेशन किया जाना चाहिए, उसकी एजुकेशन को इम्पोर्टेंस देते हुए। ऑलराइट, बाकी ये ध्यान रखना है कि सेक्शन 41 ये कहता है कि जितने भी ऑफेंसेस हमने सेक्शन 3 से लेकर 13 तक के प्रोविजन में डिस्कस किए वो अप्लाई नहीं होते हैं चाइल्ड के पेरेंट्स या गार्जियन की कंसेंट से किए गए चाइल्ड के मेडिकल एग्जामिनेशन पर और मेडिकल ट्रीटमेंट पर। सेक्शन 42 अल्टरनेट पनिशमेंट के बारे में बात करता है। ये कहता है कि अगर कोई एक्ट या ओमिशन ऑफेंस कॉन्स्टिट्यूट करता है ऐसा जो कि POCSO Act के तहत पनिशेबल है और साथ ही आईपीसी के इनमें से किसी भी सेक्शन के तहत पनिशेबल है या फिर आईटी एक्ट के सेक्शन 67 बी में पनिशेबल है, तो तब किसी एग्जिस्टिंग लॉ में चाहे कुछ भी क्यों ना लिखा हो, वो चाहे भाड़ में, क्या किया जाएगा, इनमें से जिसमें भी उस ऑफेंस के लिए ज्यादा पनिशमेंट बता रखी है, अगर ऑफेंडर को गिल्टी पाया जाता है तो तब उस ग्रेटर डिग्री ऑफ पनिशमेंट के लिए ही फिर वो ऑफेंडर लायबल होगा। फॉर एग्जाम्पल, किसी पर्टिकुलर ऑफेंस के लिए POCSO Act में 20 साल की सजा बता रखी है, वहीं उस ऑफेंस के लिए आईपीसी में सजा बता रखी है 10 साल की, तो तब 20 साल की सजा के लिए लायबल होगा POCSO Act के तहत। ऑलराइट, और यहाँ पर इसीलिए देखो आगे सेक्शन 42 ए में क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि जो POCSO Act में प्रोविजन दे रखे हैं ना, वो अदर एग्जिस्टिंग लॉ के प्रोविजंस के इन एडिशन है, ना कि इन डेरोगेशन। वो उनको सप्लीमेंट करते हैं, ना कि उनको कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं। लेकिन अगर किसी अदर लॉ के प्रोविजन के साथ POCSO Act में जो प्रोविजन दिए गए हैं वो हो जाते हैं इनकंसिस्टेंट, तो तब to the extent of inconsistency जो POCSO Act का प्रोविजन है वो रखेगा ओवरराइडिंग इफेक्ट, वो रखेगा प्रेसिडेंस, यानी POCSO Act के प्रोविजन को दी जाएगी प्रायोरिटी। सेक्शन 43 में इसलिए ताकि जनरल पब्लिक, चिल्ड्रन, उनके पेरेंट्स और गार्जियन POCSO Act के बारे में अवेयर हो, central government and state government की पहली ड्यूटी दे रखी है ये कि वो सारे के सारे मेजर्स लेगी ताकि POCSO Act के प्रोविजंस की वो वाइडली पब्लिसिटी कर सके मीडिया के थ्रू, लाइक टीवी पर, रेडियो पर, प्रिंट मीडिया के माध्यम से, और ये चीज़ वो करना चाहिए रेगुलर इंटरवल्स में। दूसरी ड्यूटी बन रही है यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट और हर एक स्टेट गवर्नमेंट की कि वो अपने ऑफिसर्स को including the police officers periodically POCSO Act के इम्प्लीमेंटेशन के रिगार्डिंग ट्रेन करें। सेक्शन 44 में POCSO Act के इम्प्लीमेंटेशन को मॉनिटर करने के बारे में कुछ प्रोविजन किया गया है। ये कह रहे हैं कि commission for protection of child right act 2005 में जो फंक्शंस होते हैं।
नेशनल कमीशन के जो कॉन्स्टिट्यूट हो रही है उसी एक्ट के सेक्शन थ्री में, एंड स्टेट कमीशन के जो कॉन्स्टिट्यूट हो रही है उसी एक्ट के सेक्शन सेवनटीन में। उन फंक्शंस के साथ साथ उनका एक और फंक्शन होगा, क्या? कि वो वो फंक्शंस तो परफॉर्म करे ही करे, साथ ही वो क्या करे, POCSO Act के प्रोविजन के इंप्लीमेंटेशन को मॉनिटर करे उस तरीके से जैसा कि सेक्शन 45 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन पास करके ऑफिशियल गजट में रूल बनाकर किया हुआ है प्रेस्क्राइब। और POCSO Act के तहत किसी ऑफेंस के संबंध में इंक्वायरी करते टाइम इन कमीशंस को वही पावर होगी जो पावर्स इनको होती हैं commission for protection of child right act 2005 के तहत। और इसी एक्ट के सेक्शन 16 में जो मैंडेटरी है एनुअल रिपोर्ट करना, उस रिपोर्ट में ये commissions section 44 of POCSO act के तहत अगर कोई एक्टिविटी किए हैं उसकी डिटेल भी इंक्लूड करनी चाहिए। तो ये हो गया आपका सेक्शन 44। अब सेक्शन 45 में वही बात कह रखी है जो हमने जगह जगह पर डिस्कस की, यानी कि यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट को रूल बनाने की पावर दे रखी है। तो POCSO Act के प्रोविजंस को कैरी आउट करने के लिए, ताकि POCSO Act के प्रोविजंस को इम्प्लीमेंट किया जाए ढंग से, जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है वो ऑफिशियल गजट में नोटिफिकेशन पास करके रूल्स बना सकती है। और वो ना रूल्स बना सकती है, ये जो मैटर्स यहाँ पर बता रखे हैं जो हमने प्रोविजन टू प्रोविजन डिस्कस भी कर लिए हैं, तो वो रूल इन चीज़ों के बारे में भी हो सकते हैं और इसके अलावा और भी किसी मैटर से संबंधित हो सकते हैं जो कि POCSO Act के प्रोविजन को कैरी आउट करने के लिए ज़रूरी हो। और जो भी रूल यहाँ पर बनाएगी वो प्रेजेंट करेगी central government before the both house of parliament. बस इतना ध्यान रखो। अब यहाँ पर बचा है POCSO Act का आखिरी सेक्शन, सेक्शन 46, जिसकी अब कोई यूटिलिटी नहीं है, क्योंकि ये सेक्शन के तहत जो ऑर्डर दे रही है ना सेंट्रल गवर्नमेंट, वो सिर्फ दे सकती है POCSO Act के लागू होने की तारीख से दो साल तक, उसके बाद नहीं। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, यहाँ पे कह रहे हैं कि अगर कोई डिफिकल्टी अराइज होती है POCSO Act के किसी प्रोविजन को इफेक्टिव करते टाइम, लागू करते टाइम, तो तब उस डिफिकल्टी को रिमूव करने के लिए जो जरूरी है, एक्सपीडियंट है, वो प्रोविजन सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकती है। बट वो प्रोविजंस POCSO Act में जो प्रोविजन दे रखे हैं ना, उनके कंसिस्टेंट होने चाहिए और उनको पब्लिश किया जाएगा ऑफिशियल गजट में। और यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर दे रही है वो POCSO Act के लागू होने की तारीख से दो साल बाद नहीं दिए जाएंगे। और जो भी यहाँ पर ऑर्डर दिए जा रहे हैं वो जितना पॉसिबल हो सकता है उतना कोशिश ये करनी है कि उनके बनने के बाद उनको रखा जाना चाहिए हर एक हाउस ऑफ पार्लियामेंट के समक्ष।
तो यहाँ पर आपका POCSO Act होता है दी एंड। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर आपको POCSO Act की ये pdf परचेज करनी है या फिर डिस्क्रिप्शन में मेंशन किसी भी सब्जेक्ट की आपको pdf परचेज करनी है तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या तो मेरे ईमेल एड्रेस पर जो कि आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा, या फिर आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरी टेलीग्राम आईडी पर जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। और मेरा telegram channel study go with ZEENAT जरूर ज्वाइन करना, वहां पर आपको POCSO Act के Mcqs मिल जाएंगे। और जाते जाते मेरे YouTube channel study go with ZEENAT को जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में।